अनवया दितरत चाल्षी सविग्य स्वरात तीनी ब्रह्म महिडाया आदकवै मुःयंतियत सूरया जीजुवारी मदाम यथा बिनमयो यत्रित सर्गो प्रसा धामनाश्वेन सदा निरस्थु क्वेकन सत्यम्परंधी मही गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णु गुरूर देव महिश्वरा गुरूर शाक्षात परंब्रह्मा तसमय श्री गुरवे नमाः निगम कल्प तरूर गलतम तलं सकु मुखादम रतजवसेंतम पिवत भागवतम रसमालयं मौरहो रशिका भुवभावकार। जडचीतन जग जीवजत सकल राम मय जान बंदों सवकी पद कमल सदा जोर जुगपार। जे जे स्रीराधारम जे जे नवल किसोर। जे गुपी जित चोर प्रभू जे जे माखन चोर। वर्शानी की राध का नंदगाम की शाम। वर्शानी की राध का नंदगाम की शाम। इनकी चरणन में करूं बारं बार प्रणाम। आई हनमंत विराजीत कथा कहूं मत अनुसार। प्रेम सहित गाजी धरूं पदारी पवन कुमार। हरे राम, हरे राम, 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 हरे, हरे। हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे, हरे, हरे। शियावर राम, चंद्र जिकी जाए। कवन सत्हनुमान जिकी जाए। बोलो वाई शव शंतन की जाए। अबने अबने गुरुजी माराज की जाए। अबने अबने पुझ्य माता पिता की जाए। राम इश्व रमधाम की जाए। भागवत वहवान की जाए। सभी लोग यथा इस्थान खेड़े हो जाए। मुक्ष जमान स्रदेश्री सचिन जी। धर्म पत्नी सहित मिल करके बड़ी भाव। भाव से भागवत जी की मंगलालती का गायन करेंगे, आउपड़ी बहाव और सद्धा के साथ गुन आते हैं। भागवत की आरत की जे, प्रेश्न की दर्शन कर लीजे। भागवत की आरत की जे, देश्न की दर्शन कर लीजे। रूप हरी का बतलाते हैं, संत मुनिय सागाते हैं, प्रेमसे सीस जुकाते हैं, प्रेमसे सीस जुकाते हैं। चबी ने दुन बेया कर लीजे, प्रेश्न की दर्शन कर लीजे। बागवत की आरत की जे, देश्न की दर्शन कर लीजे। जो सिवने अमर कथा गाई, जो सिवने अमर कथा गाई, मात गोरा नहीं सुन पाई, मात गोरा नहीं सुन दिपाई, शिरी शुकदेव के मरवाई, शिरी शुकदेव के मरवाई, उने इरदेवे भर ली जे, पेष्ण के दर्शन कर ली जे, वागुवत की आरत की जे, पेष्ण के दर्शन कर ली जे ली जेउडने शी हम के दर्शन कर ली जे, पेष्ण के दोदिए। प्यासमुनिने वहलिख दीनी सुतर शोनक मनवीनी पान उस अम्रत तांकी जरे खुष्णत तर्शन करिली शिरी सुकदेवने जवताई परिचत के मन को भाई सात दिन में वो की पाई प्रेम सेन मन गदाती दे प्रेष्ण के दर सद करिली दे प्रेष्ण के दे प्रेष्ण के दे टागेवेंद्रशारे कारेकी जह जए जह जए श्री रादेश्या जाएउंभगए अपना अपना इस्तान ले ता मुद कॉते हब स्पार्या लादूसर Alleane सब्सक्ताइब अपन आपना इस्तान ले ले अपोडता भोजन आप लोग देरी से करते हैं जै देरी से खुलते हैं भोजन को दो वजे बंद करदिया करो जहो अनंद कंद वहवाने के जय हो शचेद अनंद वहवाने के जय हो जय जय स्री राग देश्या मानुर्वाडी को पवेत्र करने के लिए प्रवुनाम संकीरतन करेंगे बड़ी बहावर्शद्दा के साथ समी गुनवुनाइगे स्री क्रेश्नम शरेणम मामा स्री क्रेश्नम शरेणम मामा स्री क्रेश्नम शरेणम मामा स्री क्रिष्टा शर्णा मामा स्री क्रिष्टा शर्णा मामा क्रिष्टा शर्णा मामा कि कि शुष्ष्ण सरुनाम माँ श्रीक्रिष्णाहश्वार नामाा श्रीक्रिष्णाहश्वार नामा बंदवन धाम वास वलो अतिकिय मुना के तोलिनो नाहाओ उतिया मुना के तुलिनों नहाओ दोवर धन की दोपर कम जीवन अपनों सफल बनाओ सेवा कुझ की करूआर को सिर्वा कुझ की करूआर रच की रच ही में मिलना हूँ कैसी कभा कराशी आदे रच को छोड़ कहीं ना जाओ रच को छोड़ कहीं ना जाओ रच को छोड़ कहीं ना जाओ स्वी कुष्णा शार्णा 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 ना जाओ झाल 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 तमिल नाडू नाम का ये प्रांत झाल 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 जाल झाल झाल विराम झीद्या था प्रत्ष्न जाल आद लुट्ष्ण प्रश्न किया महराज गुरुदेव जो सिग्र मरने वाला है उसे क्या करना चाहिए जो सिग्र मरने वाला है उसे क्या करना चाहिए किसका वजन करना चाहिए किसका ध्यान करना चाहिए आचार सुगदेव कहते हैं राजन ही परिक्षित अब सुगदेव जी वाली भागवत प्रारम होती है अभी तक प्रारम नहीं हुई थी वरिया नेशते प्रिश्णा क्रतो लोक हितम नप प्रिक्षित तुम वास्त में बहुत अच्छे नप हो आज नप बनना तुमारा सार्थक हो गया है यह तुमारा प्रिश्ण तुमारे लिए ही नहीं है सारे संसार की लोगों का कल्यान करने वाला प्रिश्ण है आगे भी कोई से सुनेगा उसका कल्यान अवश्य होगा आज हम और आप सुन रहे हैं सजनों इस प्रिश्ण का जो मर्म है इस प्रिश्ण के जो मर्म को जाने लिएगा वास्तन उसका कल्यान हो जाएगा हम और आप सब ही मरने वाले हैं मृत्यू हमारी तुम्हारी सब की निक्टस्त है इस बात को वास्तम में हम जाने लें कि हमारी मृत्यू निश्चित होगी जानते हैं, मानते नहीं, सब को वालों है, मरना है, लेकिन जानते होते हुए भी, मानते नहीं, जिस दिन हम ये मान लेना, वास्तम में, उसी दिन हमारा कल्यार का ये जो रास्ता है, वो मजबूत हो जाएगा, पर मानते नहीं, जानते हैं, के रहाजा प्रिक्षित जो मत्यू आशन्य व्यत्ति है कि उसी प्रभोव का वजन करना चाहिए बहु हुआन की नाम का जाब करना चाहिए बहुआन की नाम का कीलतन करना चाहिए यहां लिखा की नामानु किलतनम भगवान की नाम का जब हम बारवार गायन करते हैं बारवार उचारन करते हैं बारवार गाते हैं तो वही किलतन हो जाता है दिखो किलतन दो प्रकार का होता है मुकेशी एक होता है नाम किलतन और एक होता है गुण किलतन अब भागवजी में जो सुप्तेव जी ने लिखा है वो गुण किलतन के लिए नाम किलतन के लिखा है हरे नामान किलतनम अब गुण किलतन में और नाम किलतन में क्या अंतर है बोले गुण किलतन में तो भगवान के गुणों की चल्चा होती है और नाम किर्तन में भगवान की नाम का गायन किया जाता है, बार बार प्रभु की नाम को गाया जाता है, वो नाम किर्तन है, भगवान का नाम एक ऐसा रह गया है, जैसा सत्यगु में था, जैसा त्रिता में था, जैसा द्वापर में था, जैसा वैसा इकलिगु में, हर चीज में मिलावत, खोबा में मिलावत, घी में मिलावत, मक्षन में मिलावत, कथा कारों में मिलावत, कथा में मिलावत, कोई ऐसी चीज नहीं है, जिसमें मिलावत नहीं हो। हर चीज में मिलावट रहे कहीं चले जाना अभ तो बाग जी की जो कता ना उसले भी मिलावट करते हैं गवागवानकी कथा नहीं सुनाते हैं अब जहां मिलावट होती है कुछ दिन के लिए है टहां हो सकता है यह ने तो बीजन Jaakar कि गिरावट हो जाती है讲 पर एक सीज में मिलावट नहींैंगे भूले किसमें मिलावट नहीं र takie बोले वह बहुआण का नम हो गपार कि बहुआब के नाम में अभी अभी तक ईभी मिलावत नहीं हो चाहे लेने वाला मिलावटी हो लेकिन वहवान के नामे में कोई मिलावट नहीं है इसे जितना भी आप गाओ उतना ही कल्याण होगा किशी भी युग में इसका गायान जैसे पहले करते थे वैसे आज होता है और आज में जद गाओ गई तो मिलावट तो ही नहीं हो और जा चीजे में मिलावट नहीं होती है, वही लाव पहुचाती है, और जिसमें मिलावट होती है, उसमें कभी लाव नहीं मिलता है, अरे नाम की महमा तो तुलसीत भावाने राम न सकने नाम गुणगाई, इस नाम की महमा तो राम जी भी नहीं कह सकते हैं, इसलिए ही भृवान की नाम का बजन करो भगवान की नाम कारो कि अधिक से अधिक मिसालिकितन करें दो एक प्रधार प्रष्ट अधानका को डुछ तन और भगवान का दितन अपर भग्रवान का नाम के इतन गोन की इतना में सूतव्य आई हो Happy उनक्रीटन में सुना जाता है और नाम की उनकूर iya जाता है कि शेकर दूसर के दोरा जैसे हम कोई अनुस्टान कराते हैं और तक से करा लेते हैं करने वाले को भी तो लाब मिलेगा के देना महराज हमने अनुष्टान कराया लाब नहीं मिला लेकिन सो परसेंट लाब नहीं मिलेगा पचास परसेंट लाब मिल सकता है लेकिन पचास परसेंट लाब करने वाले को मिलेगा इसलिए कीलतन हम गाते हैं और गोणों को हम सुनते यह अंतर है शोतव्य भगवान की कथा का स्रवण करें और यहां लिखाएं कीर्टितव्यस्ण भगवान की नाम की किर्थी को गाए आज भगवान की किर्थी कम शुनाई जाती है वर्ता करलेगों में अपनी कीर्टी जाता सुनाते हैं इसलिए कथा का जो फल हमको मिलना चाहिए वह फल हमको नहीं मिलता है स्रोतव्य कीर्टी तब्यस्च इश्मर्त बिछेतावयम और भगवान की लीलाओं का इश्मरण चिंतन करना चाहिए जो ऐसा करता है वह वास्ता में निर्वय ताको प्राप्त हो जाता है और निर्वय संसार में केवल परमात्मा है परमात्मा के अलावा इस संसार में कोई भी निर्वय नहीं है ब्रह्मा जी को भी वह है इसका अपनी आयू का इंद्र को भी वह है काई का अपनी पद को जाने का संसार में कोई ऐसी चीज नहीं जिसमें वह नहीं हो केवल संसार बनाने वाला जो है न हो है निर्वे है और ये भागवत हमको क्या देती है ये भागवत हमको निर्वे तत्त से जोड देती है जब हम निर्वे तत्त से जोड जाते हैं तो वास्त में निर्वे हो जाएंगे जब गंगा का जल एक बाल्टी पानी में गंगा के जल कि यह साउंड वाली आवाज सुने हो तो बताएं क्योंकि गड़वर है साउंड में थोड़ा है आप कर दो गेटर आप देखे लोग थोड़ा से बढ़ा दो तो हुआ हुआ है अब है इसके बाद में रजा परिक्षप ने का परने ग absol vér आप वह ए मेरा तो जीवन ही बहुतन है असा अस परिक्षित िखी दोड़ा नहीं हमारा तुम्हारा सब का जीवन रुधा है जादा कऊं बता है जादा यह ज्यादा बहुतना है महराज, आप मुझे कोई ऐसा सादन बताओगे, साद में उसे न कर पाओं, क्यों? भुली साद है, साद दिनों का जीवन में जल्दी मर जाओंगा, कल आपने क्रचना सुनी थी बसें सुना था आनन्द कन्द वहवाने की, सच्चदानन्द वहवाने की, जै बढ़े, बढ़े, शीय साब है, बहुत अच्छा, बहुत बहुत आशीरवाद शीय साब आपको, तो चलें कता प्रिशन पर मुकेश जी, भाई, धामा में आगर के कता का हमने मर मन जाना, धाम पर आगर की कता सुनी और फिर भी गानी वजाने में उसे निकाले दिया, तो फिर यह हमारी मुह रखता है, कता को, मर म जाने नहीं तो आप सिर्वन करेंगी यहाँ, तो महराज, मेरा तो जीवन के वल साथ दिन से इस रह गया है, आचार शुक्ते बुली राजा, परि जीवन ही केवल दो घड़ी सेश लह गया था, और भगवत प्राप्ती को प्राप्त कर लिया था, भगवत प्राप्ती हो गई थी, मन को भगवान के चड़ों से लगाओ, भजन करो, गुरुदेव, भजन कैसे किया जाए, भजन में मन नहीं लगता है, को ऐसा उपाय तो बताया, एक इश्लोक की मात्यम से, जितासनों, जितास्वासों, जित संगों, जित इंद्रिया, इस्तूली भगवतों रूपे, मने संधार एधिया, जितासनों, पहले आसन को जीतो, किसको जीत है, आपकी बात समझ में आरी या नहीं आरी, पीछे वाले तक, कल एक सिकायत आही थी, महराज जी, आवाज साफ नहीं आती, गल्ले में कोई defect नहीं है, या तो तुमारे कानों का कोई defect हो, या फिर इस यंत्र का कोई defect हो, हमारा गला तो ठीक है, तो आप साब्धान होकर के सुनोगी ना, तो ये यंत्र का जो defect है ना, आपको परिशानि कर कानों का जो डिफेक्ट है वो दूर हो जाए कानों की स्रवन सकती है यदि हमारी शाबदान हो जाए गर में कवरे में बंद कोई ओकर कि कोई आवाज लगाता ना करोद में उसे सुन लेते हैं नहीं सुन लेते हैं और यहां तो बीच में दीवार भी नहीं है केवल आपके कानों की स्रवर सकते में कोई डिफेक्ट आ गया है इसका मतलब तात पर यह है तो जिनको ऐसा लगता है कि पीछे आवाज समझ में नहीं आती है तो वो आगे आकर के बैठे जाए लेकिन आगे आ सकता है है कि तो हिरा प्रिक्षित जिता सनों पहले आसन बोख जीत अब आशन हम 4 गंटे नहीं लगा सकते हैं शांठ कैसे करेंगे नहीं हो सकता ना है ौइक आसन को जीत लह लेकिन आसन को कभे जीत हैंगे जब हैं रहो हम कि एफ इसन माने भूजन भोजन को जीत लेंगे अब भोजन बिना हम नहीं रह सकते हैं कथा सुनने के लिए आएं और भोजन करके आएं तो एक आशन पर बैट लेंगे अब बोलो हैं नहीं बैट सकते हैं आशन को जीतना है तो पहले भोजन को जीत लो इसलिए बागोजी में लिखा मात्म में कि निराहार रहकर के कथा सरवन करें निराहार न रहा जाए तो फलाहार ले लें आज मुझे तीने दिन हो गए अनने नहीं लिया हमारी साथ जज्मान भी है उन्होंने भी नहीं लिया दिनेश जी है नहीं लिया और मैं आपको सच बताओं याद भी नहीं आता भूब नहीं लगती है मैं तो यह सोच रहा था यादि मुझे ऐसे पहले मालूम होता जब मैं कथा कहना प्रारम कर किया था तब तो मैं एक समय फलाहर लेता था एक समय भूजन लेता था राती को लेकिन जैसे जैसे अब हम कथा में प्रिवेश कर गए तो अब हमने सुबह का फलाल लेना बंद कर दिया भूजन लेते इसलिए ऐसा सरीर हो गया है यदि एक समय हमारा भूजन बना रहता है तो सायद सरीर में विकार नहीं होते और ऐसा सरीर नहीं होता एक समय भूजन करने वाला जो होता है न वो हमेशा ब्रतधारी बताया गया है एक समय का भूजन करने वाला एक नारी सदा ब्रहमचारी एक इस्त्री का साथ करने वाला हमेशा ब्रहमचारी माना गया है और एक समय भोजन करने वाला वह कुन होता है वो ब्रतधारी के समान होता है हमेशा ब्रतधारी माना गया उसे पर ब्रत रखने की आवश्चता नहीं होती है तो पहले हम भोजन को जीत लें अच्छा एक बात है भोजन यहीने की पेट में जाए हमारी इंद्रियों का भी भोजन होता है जैसे जिब्या का भोजन है क्या रस लेना इसलिए भगवान की कता जब स्रवन करू भगवान का भजन करू स्वाद लेना बंद भोजन जैसा मिल जा वैसा लेलू उसमें आप तक आपंट वाण करते हैं साथ ना करते हैं और भोजन कटे हुए देख लेना अगवी जित्ना बोजन बनेगा एक पात्तर होता हमके पास में जिसे खपर कहते हैं उस कपर में डाले लेंगे और ऐसे में लाएंगे जीम जाएंगे वो कि मानों कहते हैं बजन करने वाले को स्वाद नहीं चाहिए और जो जिब्या का स्वाद लेगा वो बजन कर नहीं सकता है इसलिए भजन करने वाले को साधना करने वाले को स्वाद को जाग देना चाहिए अब जिब्या का भजन क्या है स्वाद लेना और आँखों का भजन है देखना हमारा भजन ही तो सुत होना चाहिए जब हमारा भोजन सुत हो जाएगा भजन सुत हो जाएगा लेकिन अब हमने वो भोजन तो सुधार लिया लेकिन नेत्रों का भोजन नहीं सुधारा नेत्रों का भोजन क्या है देखना बहन बेटी बना करके देखो न पर देखा नहीं जाता है बड़ा कठन है बहुत कठन दादा के रूप में देखो, गुरु के रूप में देखो, बिटिया के रूप में देखो, बेटी के बहन के रूप में देखो, भुआ के रूप में देखो, मा के रूप में देखो जिस दिन हमारे नित्र ऐसा देखनी लगेंगे, समझ लेना कि वास्ते में हमारी, हमारा आखों का जो भोजन हुए है, सुधर गया, कानों का भोजन है, सुनना, यह सुधरना चाहिए, जब तक यह नहीं सुधर एगा ना, कुछ नहीं से, इसलिए, जितासनों हमारा भोजन है, जोजन को हम जीत लेंगे, ही राजा प्रिक्षत, उसी दन हम आसन को जीत लेंगे, और जब तक आसन को नहीं जीतेंगे, तब तक भजन हो ही नहीं सकता है, हम चार गंटे कता सुनते हैं, और चार गंटे में एक आसन पर नहीं बैठ सकते हैं, सोफा चाहिए, सोफा चाह किया खाक जवानी किरीम लगा लगा करके दुनिया को दिखा रहे हैं अबनी जवानी करीम लगा करके दिखा रहे हैं पाउडर डाल करके जवानी दिखा रहे हैं अरे यह जवानी ठाकुर नहीं देखता है ठाकुर तो दूसी जवानी देखता है अच्छा कहते हैं कि भहवान कृष्ण को माखन बहुत अच्छा लागता है इसलिए माखन खिला देते हैं माखन का मतलब क्या होता है माखन को नवनीत कहते हैं नव माने नया और नीती अच्छे-च्छे हमारे अंदर से विचार आने लगे अच्छे सोरे सोती सोते पिचारा जाएं, भगवान का नाम याद आजाएं, भगवान की कथा याद आजाएं, तो मानो भगवान को तुम्हारा भोग लग राएं, ये वास्तमी ये नवनीत है, ये माखन है भगवान को, ये भोग को लगाओं भगवान को, हम एक आसन बर वेटगर के भगवान का बजन निए कर सकते, क्या खा करेंगे, क्या हमारी जवानी है, सहार कथा सुनने में मिलावट आगी है, घर पर रहो तो भगवान के नाम को रटते रहो भ disrupt दूंकि नाम में कोई फी मिलावट नहीं कि पॉई मिलावट आव कि फिर कि जितासनों जो आसन को जीत लेते हैं तु फिर जितसवासु फिर वह सांस को भी प्रैडायम के द्वारा स्थफ प्रव्जरें जीत लेते हैं और जो प्राणायम के की वाराज जो सांस प्रविजा प्राप्त कर लेता है वह जित संग को भी जीत लेता है संग जीतना जरूरी है बेणी पीने वाले का संग करते हैं तो बेणी पीना सखा देता है जुआ खेलने वाले का संग कर लो जुआ खेलना सखा देता है ब्यापारी का संग कर लो तो लिष्ट में तुम्हारा नाम आजाएगा चाह चोरी न करी लेकिन वो चोर पकड़ा गया तो तुम्हारी यह पुलिस जरूर आजेगी तो इसलिए संगो जी तो फिर भगवान के इस्तुलू रूप का द्यान करो फिर राजा परिक्षित ने कहा गुर्देव यह भगवान का इस्तुलू रूप क्या है बोले जो कुछ नजर आ रहा है यह सब भगवान का इस रूप है बोले यह जो संसार है ना यह सब भगवान का इस रूप है अब राजा परिक्षित ने यहां तक सुनने के वाद में का हमाराज यह सारा संसार ही भगवान का रूप है तो भगवा ने संसार की रचना हां क्यों करते हैं और इस संसार की रचना कैसे करते हैं आचारी शुकदेव जी ने विचार किया अरे यह तो भगवान की श्ष्टी के वारे में प्रिश्ण कर रहा है इसलिए अब सश्टी नाम तो भगवान की रचना के वारे में प्रिश्ण कर रहा है तो यह तो माया को जानना चाहता है तो यहां माया को जानने के लिए बताने के लिए सुकदेव जी ने बाहर है इस लोकों में माया पती का ध्यान किया है और अब उन्होंने महाराज ये मानों के मंगला चरण किया है पहले तो ज्ञान चरण करने लगें सीधे-सीधे मंगला चरण नहीं किया है भूल गई साहिद जब ऐसा प्रेम जागता है न तो ऐसा हो जाता है और फिर ध्यान किया आओ हम और आप थोड़ा सा ज्ञान करते हैं राम कृष्णा हरी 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 प्रज की लदान पे गल्म व्रक्षवार रारू प्रज की बने हाद में औची सचना अले हादू रम्भा तुवार ढानो में न के द्वार बे तुवार डानों में न क्य द्वार बे कहत्त अभरा बे इक्राना अन तुचाना आओ करते चाहित जातुँ सब देम्द कुवार्याद के कुवार भैज़ सब देम्द कुवार भैज़ रभ देकार भैज़ राम पिश्वार भैज़ झाल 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 झा जो आप मुझे आपने पूछा है यही पृष्ण एक वार तुम्हारी पूरवजों में बिदल नाम की हुई और उन्होंने मेत्री दिशी के पांस में जाकर कि यह पृष्ण किया था यह तुम्हारा पृष्ण कोई नए पृष्ण नहीं है अच्छा एक बात हैं आप जब कथा सुनदे हो ना आपको लगता होगा कि साधी व्यास यह नहीं कथा सुना रहे हैं लेकिन कोही भी कथा नहीं है ही नहीं दुनिया वरगे जितने व्यास हैं, सब व्यास्ची की लिखी हुई कथा सुना रहे हैं, अंतर केवल इतना होता है, कि वो कितना सजो करके बोलते हैं, भाई सबजी तो सबजी, आलू की सबजी है, तो आलू तो आलू है, वो बनाने वाली पर निर्वर करता है, इतना अंतर हो उनका स्वाध्या करके एक जगे उनका सहीओ करके आपको सुना दिया जाता है और आपको लगता है कि सायद ये कता हमको व्यास जी नहीं सुना रहे नहीं कोई कता नहीं कहा ही राजा परिक्षित तुम्हारा ये पृष्ण नया है ये नहीं बिदुर जी ने भी मैत्र जिशी के पास में जाकर के ये प्रिश्ण किया था अब राजा परिक्षत का ज्यान बदल गया अब राजा परिक्षत ने कहा महराज एक बात बताओ बोले क्या बोले बिदुर कहा और बिदुर तो इधर उधर वन में ब्रहमर करते हैं विद्रुजी महाराज और मेत्र जिशी हरित्वार में वो तो बहुत दूर है इनका मिलन कहां हुआ कब हुआ कैसे हुआ फिर बताया कि इस कथा का अन्शुत तो महारे वंसे से जोड़ा हुआ है परिक्षित और इस कथा से एक कथा कृष्ण कथा उदय होगी परिक्षित ने कहा गुरदेव इस कथा को थोड़ा सुनाओ तो बताया कि देखो राजा परिक्षित जिस समय तुम्हारे दादा स्री धर्मराज युदिश्टिर ने जुआ की सल्ट की अनुसार बार है वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्यातवास सेन किया कितना समय हो गया तेर है वर्ष हो गए और जो तेरमा वर्ष चला हुआ था राजा विराट की वेटी उसके साथ में वहां बिवा हुआ और कहते हैं महाराज इधर राजा विराट की गाय चुराने के लिए वो कोरव आते हैं वहाँ उन्होंने रक्षा की पंडवोंने और वहाँ बताया कि वाज तेरे वर्स का अपनवास पूरा हो गया लेकिन इसाब लगाया बही समाधी और जो भी मातमाति इनके साथ बोले वाज तेरे वर्स तो पूरे होगे इनके लेकिन तुभी वह दनके अंदर भी मानी आ गई बोले अभी इनके तेरे वर्स पूरे हैं नहीं हुए जबकि तेरे वर्स से उपर पांच महीने चले गए थे तेरह साल पांच महीन हो गए ते उनको लेकिन फिर भी वो इतना नीती पर से हट गया बुला नहीं तेरह साल नहीं हो गए उनके तेरह वर्स नहीं हो गए और बुले ठीक है तेरह वर्स नहीं हो गए हिसाब लगाया तेरह वर्स पांच महीन हो गए लेकिन तुम नहीं मानते हो, तेरे वर्षी माने लो, अब ऐसा करो, इनका राज बापिस कर दो, लेकिन मना कर दिया, अब यहां भगवान स्री कृष्ण पहले तो बड़े बड़े संत, महत्मा, मुनी बेजे गए, समझाने के लिए, लेकिन दुरियोधन ने सब की बात को बाद में भगवान स्री कृष्ण संधी दूत बनकर के गई, और संधी दूत बनकर के जब गई, तो दुरियोधन को पहले पता लग गया था, सूचना मिल गई थी, कि कृष्ण आज संधी का प्रस्ताव लेकर के आ रहा है, आज मैं मुझे मौका मिल गया, कृष्ण को मैं हस्तनापुन नगरी को दुलहन से ज़्यादा सजाया गया, और बड़ा भब्य स्वागत किया गया, कृष्ण का, लेकिन कृष्ण इस स्वागत से नहीं रीजते हैं, अंदर ले गया, भहवान कृष्ण ने कहा, अरे दुरियोधन, आप पार्णवों का राजिय वापस कर कर दो, और उन्होंने जो जुआ की सर्दति उसका बहु भोग लिया है, मानने कल लिया है, उनका समय पूरा हो गया, लेकिन जब बेहिमानी आवे न, ऐसे आती है, बोला देख, कृष्ण, मैं सूची अक्रेव निविधास्यामी बिना युद्यन केसव, है केसव, सूची मा को रखने के बरावर में जमीन वापिस नहीं दूआ, ये दिनको जमीन लेनी है, तो मेरे सामने आए, युद्ध करें, अच्छा, बस भगवान वाँ से चलने लगी, अब दुर्योद हमने आवाद लगाई, कृष्ण, इधर आओ, बोजन कर लो, भगवान बोजन कहां से कर तुम हमारी बात नहीं मानते हो, ऐसा कर लो, मैं आया हूं तो मेरी वीचत रह जाएगी, अधिक नहीं तो पांच गाउं दे दो, पांच भाई है, एक एक गाउं में गुजारा कर लेंगे, लेकिन ना, बोले बिना योद्ध के जमीन वापिस नहीं करूंगा, बहवान बोल नहीं जा मान नहीं है, वहां भूका रहना अच्छा है, भगवान कृष्ण नहीं कहा था, अरे दुरियोधन, बिना मान के भोजन करने से तो भिस्खाना अच्छा होता है, मैं तेरे भोजन को नहीं करूंगा, क्योंको तेरा अन्द व दूसरे तनने हैं बेहिमानी का, भाई के हिस्सा को रख ले, जो भाई के माल को खा ले, उससे जादा और दूसरा कोन बेहिमानी करने वाला हो सकता है, सबसे बड़ा बेहिमान तो वही है, जो भाई के हिस्से को खा लेता है, जगडाई या इस बात का है महाबारत में, और क्या जगडाई? दूसरा कोई स्चीज का लाज़ को ले करके एक भाई दूशेना नहीं चाहता है और रामयन के अंदर उससे ले करके ज्गडा हुगरा है इसे तुम स follu इसे दू हम फोलो मुझे नहीं चाहिए से किसी बाइन कुई एक दूश्य वह कि अंदर कोई सत्ता का लोब इन है और वहाँ सत्ता का लोब है महभारत हो गया मारे गए तो ये हमारे लिए बिशेश कताएं थोड़ा सा ध्यान देने की आपशकता है सजनो एक और बात है जो भाई के धन को हड़पता है न संसार में हर रोगों का समन करने के लिए दवावनी है पेट में गैस बन जाए तो चूरन चाट लिओ हाज मॉला की गोली खाल वो पचा देती है लेकिन संसार में ऐसी कोई हाज मॉला की गोली नहीं वनी जो भाई के हिस्चे के माल को कोई खा जाए और उससे वो पचा लिए कि जब ज़्यादा खालेते हैं तो पेट में अफ्रा हो जाता है जो बाई के भाग को खालेता है वो ज्यादा ही तो खाता है और ज्यादा खाना ठीक नहीं उतना है बिल्कुम नहीं भगवान ने कहा अरे तेरे भोजन से तो जहर भी अच्छा हुगा जहर खाल जाए तो अन्याये के द्वारा इस धन को बटोर रहा है अच्छा एक बात है हम जिस अवलाद के लिए धन बटोरते हैं वो अवलाद हमारी निवतियंत में जा करें फिर धन किसको बटोरना यह भाई कि दन तो इतना चाहिए जिसे हमारा जीवन चलता रहे बोजन उतना करना है जिसे हमारा जीवन चलता रहे बोजन के लिए नहीं जीना है बोजन जीवन जीने के लिए करना चाहिए लेकिन बोजन के लिए नहीं जीना तो हमारी एक इस्तितिवरी हम धन बटोरने में लगे रहते हैं लेकिन जिसके लिए हम धन बटोरते हैं वही हमारे नहीं होते हैं एक समय में किसके लिए बटोरते हैं हम को हम जो भ्यापार करें जो दन कमारें अबने लिए नहीं कमारें इसके लिए कमारें अबने लिए क्या चाहिए भाई दो रोटी का जो आड़ चाहे, दो रोटी तो मिल जाएंगे, कहिं लेलो अपसे, हैं लेकिन भाग國家 में लेका, कुट्बमों बरे नवा, कुट्बमों का अभरान पोर्षण करने में हम लगे हुए हैं, पूरा जीस नहीं हैं, और कुट्मों वाले इतने बेरहमी होते हैं, का इभार टो करा है वारे तु नहीं तुने किया क्या हमारे हमको तुने जनम दिया तो जनम देन daher मी तेरा स्वारत था यह दुद कर देupp मैंने अपनी आखों से कानों से सुना है एक हमारे पास गाउं के पास में गाउं है दरियापुर गाउं अपने माता पिता से इसा गह रहा तो वो बालक अरे तुने जनम दे दिया तो क्या दे दिया जनम देने में भी तेरा स्वारत था अब बताओ उसे पिता की चाती पर उस मा की धड़कम क्या कह रहे हो इसलिए ये भागवत हमारे लिए इसलिए आज इसे अभ्यास करोगे तब जाकर कि ये हमारे हिल्दे में जाकर कि उत्रेगे अब भभवान कृष्ण बोले दिख में तेरा भोजनी करूँगा और भभवान कृष्ण वहां से चले जाते हैं और भभवान कृष्ण जब लोट करके जा रहे थे उनको याद आ गई थी किसकी विदूर जी की अच्छा एक बात है ग्रंतों को पढ़ने से पता लगता है रेतू तुम ही कल लो फोन गिफ्ट चड़ा दू या चड़ा दू उसे आ जाओ कोई बात है हमारी बहुत लाड़िले सिस्थें बहुत पुराने सिस्थें हमारी भाई मुकेश जी और हमारी ये रेतू बहन बहुत समय पहले दिक्षित होगे और इनकी द्वारा ही हमको जब गुरुदाम बनायता सबसे पहले ग्यार अलाग रुपे मिले थे और बहुत अच्छा परवार है तो चले प्रिशंग पर यहां सुकुदेव जी कहते हैं ही राजा प्रिक्षित यह जो तुम्हारे वंसमें होने वाले जो विदुर जी हैं महत्मा हैं संत हैं लेकिन यह मंत्री थे महमंत्री थे लेकिन यह सैलडीटे थे हां राज कोश्त से कोई धान नहीं में लेते थे हां उजण आदी की व्याफ्ष्टा एक मंत्रि के लिए कि या लेकिन वह भी नहीं के लिए आवास भी नहीं लिया और जंगल में बहुत दूर जाकर के कोटिया बना ली वहां रहते थे ऐसे लोग आज भी हैं मैंने सुना है देखा नहीं है लेकिन हमारी जट्रारी के लोग कुछ आई हैं सायद उनको जादा मालूम होगा एक अध्याबक जमना करने में पढ़ाते हैं अब तो बेटायर होगे उनके वारे में मैंने सुना था उन्होंने कभी सेलर जब कल्यों में आज की युग में ऐसे हैं तो यह तो बहुत समय पहले की बात थी विद्रुजी संद हैं सरकार का दिया हुआ जो निवास है उसमें नहीं रहते हैं चीफ मिनिस्टर हैं मुख्यमंत्री हैं दूर उस राजी से जाकर के कुटिया वना करके रहते हैं और वहां से अपने मंत्रिपत का संचालन करते हैं इधर भगवान कृष्ण दुर्व धन के बोजन को प्याग करके चले जाते हैं और उधर विदुर्वानी जो थी विदुर्जी की गरवाली नाम था जिसका सुलुभा सुलुभा ने अपने पती से कहा महराज यदि हम हस्तनापुर में रहते तो मैंने सुना है आज स्रीक कृष्ण आये आज मुझे जरूर कृष्ण का दर्शन हो जाता लेकिन तुमने कुटिया इतनी दूर बना ली मैं तो जावी नहीं सकती और मैं कृष्ण दर्शन से बंचित रह गई कोई बात ना दे भी चिंता मत करो ऐसा कहकर कि वह जंगल को चले जाते हैं अब जंगल क्यों को यह मालूम है वह प्रशन तरिका यह धर्म है था पहले कितना सुंदर उनके जीवन में धर्म उनके आच्रन का दर्म देखो ना कितना उनके आच्रन में धर्म होगा अब तो गली का में मर हो जाए हरे साब वागि नकड़ी देखो अब लगड़ी लेने के लिए चले गए जंगल में और उधर विदुरानी जो सुलवा है विदुरानी तो ऐसे कहते थे विदुरानी नाम नहीं था जैसे शेट जी की घरवाली नहीं होती क्या बलते हैं उसे शेटानी चैपर समय नहीं फूटी कोड़ी भी अब जैसे पढ छती की घरवाली के मरें है नाम इस नाम तो गना कि तोलों की घरवाली थे शलें बैदुरानी कहते थे त्याहत हसे लेकिन उसका नाम नहीं था उसका नाम था सुलवा अब उसको महराज भागो जी में तो प्रिश्ट नहीं आता पर बताते किसी भक्त ने लिखा कि वो बिदुरानी से बाते करकर के बिदुर जी चले जाते हैं लगडी लेने के लिए और बिदुरानी उस चिंता में डूर गई कि साइध में हस्तनापुर होती मेरा निवास हस्तनाप मेरे पती तो मुझे कृष्ण दर्शन हो जाता ऐसा विचार करते करते बहुत देर हो गई और इश्णान करना भूल गई फिर ध्यानाया मैंने इश्णान नहीं किया में इश्णान कर लो अब इश्णान करने के लिए वैठी इश्णान कंदी लगा दूं सारा घरी तो बातरूम मन गया है फिर वह है नहीं दूसरी शारी नहीं थी बिद्रणी के के रख दिया और इश्नान करने के लिए तयारी करने लगी और जल्मी नहीं डाला अपने सरीर के उपर तभी तक वहवान कृष्ण द्वारे पर आ गए और कुंदी कट-टाने लगे आवाज लगाई काका जी कृष्ण के यह चाचा लगते ना आवाज लगाई काका जी अंदर से आवाज आई कौन है अब भगवान ने देखा सुना अरे यह तो काकी विद्रानी की आवाज है हाँ अंदर से आवाज आई अरे कौन है भगवान कृष्ण बोले काकी चाची मैं हूं कृष्ण कृष्ण नाम सुना बेदुरानी सुलवाकू भूल गई नाम सुनते ही नाम की वड़ी महमा है साथ नामी की महमा नहीं है नाम की महमा है राम की महमा नहीं है राम के नाम की महमा है कृष्ण की महमा नहीं है कृष्ण की नाम की महमा है अरे राम की महमा से ज़्यादा राम की नाम की महमा है राम जी ने अहल्या का कल्याण कर दिया और राम के नाम ने तो न जाने कितने पापियों को कृष्ण नाम सुना भूल गई संसार का भान नहीं रहा और जिस इस्तिती में थी राजा प्रिक्षित उसी इस्तिती में गोविंद के पास जाने लगी किवारों को खोल दिया सामने भी आरी जिगा दर्सन किया भगवान का दर्सन करते ही आँखें नम हुए प्रेमास्रु आ अपना पीतामर लिया मेर गोविंद ने और का के विद्राने के ऊपर डाल दिया ऐसे ऊडाया ऐसे उडाया का की विद्रानी को अपना पीतामर खोल गर के जैसे एक बाई अपनी बहन को भाग पहनाता है अब भगवान को अंदर ले गई, चोकी लगा दे, बैठो, लेकिन भगवान का अधर्षन करते करते, चोकी उल्टी लगे हुई थी, और उल्टी खेचरी, कहा कृष्ण, उल्टी चोकी लगा दे, लाला, बैठ जाओ, बगवान बैठे, आप बिचार करना, आपके यहां कोई रिस्तदार आवें, और रिस्तदार आते ही, आप उसके सामने सोफा उठा करके उल्टा कर दू, और कहो बैठ जाओ, बैठेगा, और क्या-क्या सुनाएगा, बैठेगा तो है नहीं हो, यह तो निकाली तो, और क्या-क कहेगा, मुकेशी, हारे, लिट्रेटा, कहां, हमारी रिस्तदारी के लाइक था ही है, हमारा इसका मेल खाता कोई, नजाने कैसे हमारा रिस्तदार बन गया है, अकल नहीं है, सोफा भी उल्टा लगा दिया, और भगवान को देखुना, उल्टी चोकी पर भगवान बैठेग फिर कहा, अब तो भगवान बोले काकी, हालाला, भूख लग रही है, अब भोजन बना नहीं था, पती देव आये नहीं थे, लगड़ी काट करके, लाई नहीं है कुछ है, अब भोजन कहां से करा है, तो भाई, बिदुर जी समते हैं, और वो फलाहार के लिए, फले लेने के लिए जाते थे, उनसे थोड़ी दूरी पर, एक कदली नाम का एक बन था, कदली माने केला, वा केला बोत थे, तो उससे एक दन पहली की बात है, कुछ केला ले करके आये थे, कदली बन में जाकर के, और वो है केला सारे के सारे जीमलियें, दोनों पत्पति ने एक केला रह गया थे, सोचा इससे कलखा लेंगे, अब वो केला वहीं रख दिया, अब जैसे वहान कृष्णा ने कहा का की भूंग लग रही है, भोजन की ब्यवस्ता थी नहीं, एक मनिश्टर की घर की, हालत दे अब जैसे केला को लेकर के आई, अब केला भगवान को खिलाना चाहते, लेकिन मन में एक भाव आ गया, क्या, आहा, मा ये शुदा, लाला कूं, मांखन खिला वेई, मैं आज ये सुदा बढ़ कर के देख दो, मैं आज ये सुदा बन जाओं, कृष्ण मेरो लाला है, और य आज कृष्ण को ये केला खिलाओं, और ये तो बालक है, गोपाल है, इससे तो ये केला चीला नहीं जाएगा, जब छोटा बालक केला खाता है, तो स्वेम चील देना, पर भाव है वो, ये सुदा बन गई, कृष्ण को लाला माने लिया, और अबने हाथ से चीलेने लगी, और छील करके, चिलका गोविंद के हात में दे दिया, और गृछिए ऐसी फिक दिया था, और भाववान चिलका खाने लगे, भावान चिलका खा रहे हैं, और बेदृरानी गीत खा रही हैं, अर बे दोर घर आए बांके पे हारी बे दोर घर आए अर बे दोर घर आए बांके पे हारी दोर घर आए बांके पे हारी करे दोर तोर आए. झाल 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 मडे तरौ झाल मंध्श झाल पुरॅ सहर प्याल फेश स्रीवटसाकां चलंगए को चले जातें तपष्यागी तुराथ रहंते तर्हांते का पित बद रासना bring तीन तीन दिन के वाद में बेर इन के फल खाकर के साधना की साधना करने में बोजन हमारा शुदर जाना चाहिए बोजन सुदर गए साधना सुधर जाएगी बजन सुधर जाएगा और भजन सुधर गया तो महराज जीवन भाई जीवन तो अपने आप सुधर जाएगा जब भजनी भोजन सुधर गया भजन सुधर गया तो टेड़ी टांगों वाला कनुवा मिल गया जब भगवान मिल गया तो जीवन तो सु महिने में ही महराच भवत प्राप्ति कर लिए जब तपश्या करते हैं भवान को पाने के लिए भवत प्राप्ति कहा हूँ इमालो मैं दुरू को यमना के किनारी यमना क्या है वले यमना भक्ति का किनारा है और भवान की प्राप्ति करने के वाद में जब वहां अपनी नगर में चले गए उनका बड़ा पबस्वागत हुआ है सुर्ची वी आ गई है जो भगवान के बन जाते ना बिरोधी उनका समान करते हैं पिरोधी अपने हो जाते हैं फिर कहते हैं महराच भगवान नहीं बड़ा बिचित्र आशिरवाद दिया इस्थान दिया कहा तुम 36.000 वर्स तक राजिसासन करोगे मनु महराच कहते हैं यह उत्तान पारद नाम की मनु जी के पत्रें अबने पत्र द्रूब को राज्जसत्ट समाल करके चले जाते हैं और फिर इनन की इसके पर झेखर्ण कि सब्सक्राइब कुछन करने लगें लिए्ट पितिषन करने के वाद में Directorate में मिआ तो इसके बीचमें जाकर के गंगा की बैटный निए आ थे पहले भगवान को पाया बदन किया सादना के तो कहां यम्या के किनारि क्यों बोले यम्या प्रेम का किनारा भक्ति का किनारा है पहले सदक को भक्ति की सर्व लेने होगी गिंई वरकिमागती के बहु scaled दो सब्सक्राइब और देखो बभगवान मिलने के बात में सत्ता मिली शतीस चार वरस्तक राजा रही और फिर गंगा के किनारे जा करें तो साथ करने लगें क्यों मुक्ष के लिए और गंगा की किनारे क्यों गई? बोले गंगा ग्यान का किनारा है और बेद कहता है लिते ग्यानान मुक्ती बिना ग्यान के कभी मुक्ती इसक ठाख यह सार अब महराच आज यहां आचार शुक्देव जी ने कहा हा राजन आप चिंता मत करो जब पांच वर्स का वालक भावत प्राप्ति कर सकता है तो तुम्हारी तो उम्र समय मालूम है राजा परिष्ट की उम्र समय 61 वर्स की थी 60 वर्स पूरी हो गई थी 61 वर्स में प्रिवेश था और फिर आगे द्रुव के वंस का वरणन किया द्रुव की दो रानी थी ब्रहमी और इला ब्रहमी का पत्र हुआ वत्सर उसने राज नहीं किया वेराग्य हो गया है और इला का पत्र हुआ उतकल उतकल का पत्र हुआ उतकल ने राज किया उसका पत्र हुआ प्सपर्णा प्सपर्णा के पत्र हुए अंग अंग के पुत्वे वेन और वेन वड़ा दुष्टात्म था फिर वेन ने यहाँ अपने पिता का बहुत अपमान किया इतना दुष्ट था एक बात है अपने जो आधनी लोग होते ना अपने जो पूजनी लोग होते है उनके सामने कभी उच्छ स्वरमे भी नहीं बोलना चा पूजनी लोगों के सामने उच्छोगण में बोलता ना वो अपरा धिवाना गया स्वास्त की वासा में पिता जी अंग तो वहां से चले के दुखी होकर के बोले बाई बढ़ा दुष्ट है तूं अब मैं यहां से जा रहा हूं राज को त्याग दिया है फिर वेन राजा ह पृथू महाराज का अवतरण हो गया वरी पृथू महाराज जीकि अनी की पतम धिया प्रत महीं थिया अक्छी महराश नी कहते हैं महाराज सौट्यज मी जी करने का संगलवर लेलिया निन्यानवय пожक पूरे हो गहीं सॉमा यद्ट चल रादा इंदर निन बेगने डाल दिय प्रतु के पुत्र है विजतास उनको मालूम पड़ा प्रतु से युद्ध किया यू घोडा को लिया फिर अपने प्रता को सारा रहस बता दिया आप प्रतु महराज सुनते ही क्रोध में आगे दनसवान उठाए इंद्र को मारने के लिए तैयार हो गए लेकिन वह आचारी ल दATT सकती है एक बात है आप यग्या में जो गजमान होता है उससे कभी इंसानि करनी चाहिए जबत कि यग्य चलता है उससे उनके और ऋसका निरादन नकरे कह पर ये में अनको तेंसरा दाल करनी वाले को फिर उसका वह प्रतन नहीं होता है यग्यमें यजमाने है और यजमान कहते हैं यज सब्द जो है यकि से बना है यकि सब्द यज धातु से बना है यज से यजन बना है और जिस यग में जिसको सबसे ज़्यादा मान दिया जा रहा हो वह है यजमान आचारिय जो लोग होते हैं वह पूजा के आदर के योग होते हैं वक्ता जो होता है वह आदर के योग होता है और यजमान भी उस यकि का जो होता है वह भी आदर के योग होता है अब कहा आप इस समय यकि में वढ़नेते हैं इसलिए आप किसी का आत्मान नहीं कर सकते किसी को मार नहीं सकते बस सान्थ हो जायो करोत नहीं कर सकते पस सांथ हो ईंग हें कि अब उस्क्व और Pilana Satya नायरान को सौपूर्थ यहां विद्धा क्या नहीं करने के वादी में जो प्राप्ध हुद्त जिसे जुम्हें देता हूं मैं तुम्हें पहले देता हूं बताओ क्या चाहिए प्रतु कहले इन लगे महराज मुझे दसजार कान दे दू दसजार कान दे दिया प्रतु जी को दसजार कान का मतलब है कान तो दो ही रहे जितनी कथा स्रवन सकती है हमारे दसजार कानों में होती है उतनी कथा स्रवन सकती है हमारे दो कानों में आजाए अब आसीरवा दे दिया चलेगे भगवान नायरण प्रतु महराज अब नहीं रानी अर्ची को साथ लेकर के सतसंग करते हैं और संगात इविश्यों के पास जाकर के सतसंग करने लगें भगवान की दाम के अधकारी होगे बोलो जैस जी कृष्ण फिर इससे आगे कहते हैं महराज कताओं का तो बड़ा विस्तार है सारी कताओं को तो विस्तार से कैसे सुनाया जाएगा और हमारे पवन रतेरिया जी जो है ये हमारे यजमान भी है और मेरे शिश्य वर्ग में पूरा परवार है और शिश्य कमानता हूं मैं इस पूरे परवार को मैं अपना भाई का दर्जा देता हूं पूरे रते दिया परवार को मैं ब्यास पीट पर बैट करके कहता हूँ मैं आपको सच बता हूँ मैं अपने भाई का दरजाज पूरे जो हम अमरों जो साथी है मेरी उम्र के जितने परवारी लोग है रते दिया परवार में उनको मैं अपने भाई के जो भाई का आधर होता है भाई का जो इस्थान होता है वो हमें देता हूँ इसलिए भाई पवन जी कह रहे थे गुरुदे भी सारा कर रहे थे बोले कृष्ण जनम तो कर ली करना है मेरी ख्षाथी के कल रामकथा सुनाओ क्योंकि यह भगवान भोले नाथ का आंगन है और भगवान भोले नाथ को रामकथा बहुत अच्छी लगती है पर चलो सुना देंगे आज की कथां को तोड़ा संच्पती सुन लेते हैं बोलो जैस्थी कृष्ण पर इनके बंस में विजतास हुए हैं विजतार्न हुएं प्राचीनवरी हुएं प्राचीनवरी को नारीजी न आकर कि 5 अधाय में अपतेश्दी आ है इसे कहते परंजी निपात्ख्यान परे रवन्स में जाकर कि प्रचेता हुए हैं इनोंने रुत्रगीत काया है रुत्रगीत भगवान भोले नात को बराद चाल लगता है हाँ रुत्रगीत से भगवान भोले नात प्रिशन होगे और प्रगट होगे प्रचेताओ से काहे प्रचेताओ वरंभुरु ही वलदान मांगो बोले महराच आप ही वलदान देदो बोले तो जाओ, सुवए सुवए जो तुमारा नाम लेगा, उसके अपने वायों में कभी जगड़ा नहीं होगा, अपने वायों से प्रेम बना रहेगा, प्रचेताओं का नाम लिखा, यहीं आकर के चोथा इसका निवराम हो जाता है, पंचम इशकन्द में, मनु महराज के जो दूसरे पत्र हैं, जनका नाम है प्रियवरत महराज, भे प्रियवरत महराज के वंसका वरणन करते हैं, प्रियवरत महराज का विवा, बहेश्मती, कहते हैं प्रियवरत, प्रिय माने होता है अच्छा है, और ब्रत माने होता है संकल्ब, जो अपने जीवन में अच्छा संकल्ब लेता है वास्तम में वही प्रियवरत होता है अब प्रियवरत महराज के इवंस का उरणन किया है प्रियवरत महराज ही राजा परिक्षित विश्व कर्मा की बेटी थी जिसका नाम था बहट्षमती उसके साथ में विवा किया पहले तो ये विवा करना चाही नहीं र सब्सक्राइब दोपने सब्सक्राइब और नुद्सक्राइब एक भदले किनारे बैठगी बजन करें गिले पीजन करोगे बुले ना बुले पिवा खर लिए आप पड़े या खामों खाले जंजट में रोज आना पिर चान्दी छोग जानों पड़ेगा काई कूझ में सारी कि अपनार सुवानों पड़ सकता है जरूरी नहीं कि बनमें राजाकर के भगवान का बजन होता हो हमने बहुत लोगों को देखा है घर चोड़कर के भ्यापार चोड़कर के रामेश्रम में और फिर भी गथा नहीं सुनने अरे इसे तो तुमारा घरी अच्छा था वन का मतलब है एकांत ये एकांत स्थान पर आयो बजन करो भगवान का सुवे जल्दी जागो बजन करो दर्सन करो अब ब्रह्म मोलत में थोड़ा ध्यान करो भगवान के लेकन यहां आकर के भी जो ऐसा जीवन में नहीं बतल रहे न तो फिर गड़वर है इसे तो घरी अच्छा है और घर को मंदर बताया है घर को घर में ग्रस्त में रहगर के भगवत प्राप्ति हो सकती है आवसे बात है पक्की बात है ब्रह्मा जी की आग्या का पालन किया बिश्व कर्मा की वेटी बैट्शमती के साथ में विवा किया दस पत्र हो गए इनके यहां एक बेटी हो गई है दस पत्रों में तीन ब्रहमचारी हो गए साथ राजा हो गए और साथ दीप हैं एक एक दिप को एक एक वेटा को दे दिया इनहीं सातों दीपों में माविड जी कितने तीप हैं अचिलिपर और मच्णक का। दे सकता है वहां के लिए दन की प्राप्ति नहीं कराये और के दंड़ी प्राप्ति के लिए इस स्लेवश को लेना पड़े गए इस स्टे लेना पड़ेगी और यह नहीं आए हैं, इस सिलेवस की क्लास लेने के बाद में, इस सिलेवस में के द्वारा जो ग्यान दिया जाता है, उस ग्यान को हिर्दय में इस्तान देना पड़े, जब हिस्तान इस हिर्दय में ले लिया इस ग्यान ने, इस सिलेवस ने, तो पक्की बात है, ये वहां का ना नरसी ने एक दिन कहा था अपने मुनिम से देखो हमारी सारी संपत्ती का हिसाब लगाओ उसमद सीवियत होते नहीं थे मुनिम होते थे हिसाब लगाया बोले महराज साथ पीड़ी तक धन कमाई भी कि कोई जिनुवत नहीं अच्छा ओहो हमने यहां की तो बहुत कमाई कर नहीं पर वहां के लिए कोई कमाई अब यहां की कमाई बंद कर दें वहां के लिए कमाई करने यह जो आप कर रहे हो ना यह वहां की कमाई है अजा कमाई का मतलब क्या होता है यह तुम्हें सिय की किताम में मिलेगी ना पावन कमाई का मतलब कमाई का मतलब होता है कमों कमों हमाइस सचने बड़ी भीमारी है जवके मिलें यह तह से बहुत फिर पर निपड्यापार वेव कमाई का मतलब एक कमाई कमौर और सबसे बड़ी कमाई है अरे यहां आगर के एक उपार कह दो भूले क्या भागबद जी के सामने खड़े करके एक वार कहे तो सबसे बड़ी कमाई हो जाएगी क्या कहना है मालूम है में बताूं या नहीं गोविंद मेरो है गुपाल मेरो है गोविंद मेरो है सुपाल मेरो है रहा संहित और आपंके आहरा अरे कांद इंद्टारा एलए ओगहे कर्या स्थिक साथिछ इंद्टारा baked़े है आतखा एंद्टारा एिंद्टार यह आतछे इस तो व्काहके ज़े आतऊ़ जे ज़ेत होगे स्टरव ग्यदद पांके मुडेत है झाल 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 सेरे बां के बेहारे बेहारी नंद लाल में रो है गुपाल में रो है झाल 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 जाल झाल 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 यता तो वहाब तो वहाँ वहाँ आल जाकर यहाँ आए देश्ण अब सकतनी हुए जमू दिप हैं उसके राजा आगनिक्र आगनिक्र का विवा पुरुचिति नाम के अबसरागे साथ में हुआ इनके अनो पुत्र हुए, सबसे बड़े पुत्र हुए, नाभी महराज, और नाभी की पत्नी हुई, मेरु देवी, और मेरु देवी के यहाँ, भगवान नारयन पुत्र बन करके आए, रिशवदेव की रूप में, बोले रिशवदेव भगवान गेहो, यह जैनियों के प्र दर्म तो सनातन है, दर्म तो सनातन है, दर्म दूसरा कोई है ही नहीं, यह जो है, यह मत है, एक आरिसमाज है, वहवी मत है, कुछ मूर्ति पूजा वाले होते हैं, वहवी मत है, जिसको हम भी मानते हैं, कुछ मूर्ति को मानते हैं, कुछ मूर्ति को मानते हैं, कुछ मूर्त नहीं है यह तो अनेक जो है मत है हमारे बोलो जैसे कृष्णा अच्छा अब फिर इन्हीं रिशब्द भगवान का अभिवाद जन्ती के साथ में हुआ अरे साथ बैठे हम तो सोच रहेते बादर बढ़ते दुबारा दाखलाई नहीं हो जो आगे वो आगे बढ़े बढ़े हैं अभी और आएंगे जितने आएंगे उतनी हमारी दक्षणा पक्की होगी बोलो जास्री कृष्णा आरे साथ बठे जाजा बहना आरे बठे आनन्नकंद वहवाने के जाए हो सच्चित आनन्न वहवाने के जाए हो अब हे राजा परिक्षित फरेंगे यहां सो पत्रुवी सबसे बड़े पत्रुवी जिनका नाम हुआ भरत अफिरी current अवियारी इनका फिर जडवरत इसी जडवरत का संग हो गया गृउवन नाम की राजा मिए मार्या तक यूले अगर कि रीआप सब खकर बाशजय क्यानी हो जाथा अरे संथ चरुआच जीवन बदल जाता है गुरु खर आइट कर पाशजिवन बदल जाता है अरे संत कृपासे तो अजामल नाम का जो पापी ब्रहम्मन था उसका भी कल्यान हो गया अजामल नाम के ब्रहम्मन की कथा को यहां बड़े विस्तार से सुना जाया है है कि दास्यां दासिस अज़्ण है वेश्यां आणे वेश्या से प्रहम्मन लगाता सदाचारी था जब वेश्यां से प्रहम्म कर लिया तो सदा चार तो लुप थे अब पत्नी से प्रेम नहीं कर पाया वैसा से प्रेम कर पाया दिखो जो अबनी पत्नी से प्रेम न करें और दूसरे की स्थित्य प्रेम करें तो सदाचार तो नहीं रहेगा कि बिल्कु नहीं राम जी की लीला में यहीं विश्यस बात है राम विक्रहवान धर्म बाल में की रामयन में राम जी के लिए लिए लिखा राम विक्रहवान धर्म राम साक्षातकार में धर्म हैं राम का वचन ही धर्म हैं राम का आचर नहीं धर्म हैं राम का आचरत्र ही ध जो दर्म को जानना चाहता हुना धर्म के वारे में यदि जो पढ़ना चाहता हुना वह राम की को पढ़ लिए राम के चरित्र को पढ़ ले राम के आदर्स को पढ़ ले राम की मर्यादा को पढ़ ले फिर उसे धर्म जानने की जरूरत ही अभी सुलैं सितम्मर से राम कता हो जा रही है बादरोड में और ज्यारे सो कलसुं की कलस्यात्रा मंगल कलस्यात्रा दिव्य एक बार अरे बादरोड वालों के लिए तालीज तो बजा दो भाई और इसे इतने वड़े यक कारे करने का जो जंडा उठाया है उनको भी यह व्यासिपृत बहुत बहुत आशिरवात देती है धर्म का कारी जब होता है अनेक आकर के जोड़ जाते हैं लेकिन धर्म का जंड़ा उठाने वाले अनेक नहीं होते हैं धर्म का जंड़ा उठाने वाले तो एकाद होते हैं जब सुक्रतालम कता हुई थी उससे पहले दिनेशी ने मुझे से चल्चा की फिर दिनेशी को मैंने क पर वो समय नहीं था कुछ में भी आना कानी करने लगा है तो लेकिन जब संयोग बनता है तो ऐसे बन जाता है तो महराज अब आगे आचार शुक्देव कहते हैं राजा प्रिक्षित फिर यह जो ब्रहमर था अजामिल अजामिल कोई और नहीं है हम और आप ही अजामिल है अजा माने माया अजा माने माया और अजामिल अजामे मिला हुआ है कौन जो अजामे मिल जाता हुई तो अजामिल है जो माया से में लिपत है जो माया से लिपता हुआ है हम और आप ही तो अजा मिले अब संद करपा ऐसी हो गई गुरू करपा ऐसी हो गई तसमें पित्र का नाम नारेन रख लिया और नारेन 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 कहने से महराज इतना पापी ब्रहमण तर गया संद करपा से गुरू करपा से क्या नहीं हो जाता है अरे वहवान का नाम है आप ले लो अगन है अगनी को कैसे भी अच्छा देखो अगनी है भूल से पैर पड़ जाए तो संज़ जी क्या होगा वह जला देगी और अगन अगनी है पहले जाकर के गुड़ मोर्णिंग करो फिर पकड़ो प्रणी जलाएगी जलाएगी क्यों बोले अगनी का धर में जलाना ऐसी भगवान का नाम आप जब लो भाव से को भाव से हास में परहास में संकेत में इसारे में और तो और जब मिया भी भी की लड़ाई हो ना वह भगवान को नाम ले लो आरे कवंगव अगतुर ऐस हो है जा है कि हनुमान 40 और हनुमान 40 और फिर हनुमान 40 आप आप ड confrontation में तो प्र भाहरब 40 आम मतल जाए बोलो जा सिक नियुए यू? कोई पत्मी पती से लड़ी है तुमी तो बलराम जी के छोटे बाई का नहीं आजी है पती के तुमी तो राधा जी हो तो हो गया काम नहीं हो गया लड़ाई भी हो गई और बंदो गईगी ठागुर जी को नाम आएगो अब महराज जो पत्र के वहने से कल्याण इसका हो सकता है पापी ब्राममन का और जो स्रद्धा से वहगवान का नाम जब करेंगे या उनके कल्याण में कमी रहेगी कदाब गमी नहीं रह सकती बोलो जैस्शे कुष्पन अजामिल नाम के ब्राह्मण के चरित्र को सुनाने के वाद में आचारी शुकदेव जी ने फिर एक कथा और सुनाई कहा है राजा प्रिक्षित संतों का गुरूं का कभी अफमाननी करना चाहिए इक वार इंद्र ने अपने गुरू जी रहस्पती जी का निरादर कर दिया था गुरू जी नाराज हो गई श्राब दे दिया राज जी छिन गया बली राजा जाकर के बन गया फिर देवताओं के सला की फिर यक कराया इंद्र पर मिल गया इस इंद्र को दुबारा से पर एक गलती हो गई, क्या गलती होगी मालूम है, विश्रूप नाम का जो ब्रहमण था, उसका गला काड़ दिया, अब ब्रहमण ने ब्रहमण का गला काड़ दिया, तो ब्रहमत्या लगी, तो ब्रहमत्या तो परिशान करेगी, देखो, एक प्रसंग आता है, रामजी ने रा उस ब्रमत्या से मुक्तिपाने के लिए भगवान शरी राम ने एक बनाया था है जो 22 कुफा है ना ते उसमें ब्रमत्या को तूर करने के लिए एक कुफा है और सूर्छा के जल मिश्णान लिए понад है मैं ने पढ़ा करने के लिए गया था तू वह बतारे ते न प्रमत्या हाग दूर हो जाती है मैंने का ब्रमत्या दूर चलु अइसाए भॉजा तो अव उनौने प्रसंग नहीं बताया अब जब में इचैन तो मैंने अपना अंदाजा लगाया रामजीन रावर कांथ किया ह तो रावर्ड तो ब्रह्मन और ब्रह्मन की जब अध्या कर दी तो अक्रमन करें सायद वाई जब विवीशन को यहां समुत्र का जल मगा करके राज्तिलक किया है तो उसी समय राम जी फिर इधर आगे लंका तो गई नहीं है और यहां आकर के प्रिम एक कुवा की इस्थावना की जो बाइस कुवों में कुवा है उस कुवा के जल में जो इश्नान करता है उसे ब्रहमत्या का आप पापनी लिए अब यह प्रसंग भागवज में तो नहीं है I gi पर कि डाम आफ है कि एक रामायन के जो एक बाइसे मेरी परसु बात हुई थी उसका उस रामाण का नाम है भूल गया मैं कुमारविश्वास सुनातेएं उस रामायन मेंसे खोजगर की कुमारविश्वास प्लज़ार आ हाँ नहीं, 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 कुम्मन रामयन, यह प्रशंग कुम्मन रामयन में आता है, रामयन एक नहीं है, नब्ब रामयन है, बालमिकी रामयन, आनद रामयन, जगदीश रामयन, और मानस भी रामयन, और भावारत रामयन, एगनात रामयन, गुडालत रामयन, भावारत और आध्यात्मिक रामाइण और गुरु वसिष्ट जी ने इक रामाइण की रचना की तुम महराज ऐसी प्रसंग है अब इससे आगे प्रहमतिया को इनरे ने चार जगे बांट दिया है एक वाग भ्रक्शुं को दिया एक वाग जमीन को दिया और एक वाग जल को दिया है आप सुवे सुवे तीरत में जाओ इृष्ट गारू सुवे जब जाते हु न तो ब्रुव की मत लगाओ बुले क्या? ना आचमन करू आ आचमन करना तो पहले उष जल को ऐसे हाख से ऐसे हिलाओ यदि शीरे शीरे ऐसे जल नहीं हिलाया और आप ने आचमन कर लिया तो ब्रमत्या तुम्कों लगे गए जल को ब्रमत्या का एक चोथा भाग दे रखा है जल के ऊपर जो काही आती है ये ब्रमत्या को thing और एक वागिष्णियों को दे दिया है मासिक धर्म के रूप में, यह प्रमत्या है, इसलिए पांस दिन तक मंदिर में जाना वर्जित होता है, पुजा पाथ करना वर्जित होता है, अब तो थोड़ा सुर्धा की बात है, नहीं तो किचिन जो रसोई है ना, वो मंदिर माना मंदन में पुजा की वस्तूं को भी इस परस नहीं किया जाता है कि घर की जो वर्तने अपने अलग पांच दिन के लिए लग होने चाहिए अन्य जो वर्तने उनसे भी इस परस नहीं करना चाहिए तो जो अउस उन वर्तनों से इस पराश हो गया और कोई दूसरा आकर तो अपने को दोते हैं तो परहुमत्या को आप माल मश्कूप कर निए के बाद dispât करने के बाद में अपने हाते दोते हैं तो करी आहरा बाद मेरा वाद में हात साफ़ करते हैं सावन से करते पहले मठी से करती थे iamu सावन से करते यदि उस अवस्ता में यदि हमने हात दोजी नहीं और कोई पात्र पकड़ लिया तो वो अपवित्र हो जाता थां eh है नहीं हो जाता भलो और सावन को पकड़ लेते हैं और धो लेते हैं और फिर सावन में रखते हैं चो जी सावन अपवित्र नहीं हो जब किसी पात्र को छूलेते हैं उस अवस्ता में तो पात्र अपवित्र हो जाता है तो सावन को छूलिया तो क्या सावन अपवत्र नहीं हुआ और पूरो घर वही थे दोबे हातने क्यों भाई वो सावन भी तो अपवत्र हो गया इस पर सकरने से पर वो अपवत्र होता नहीं है क्यों नहीं होता है अब इसे में कथा है अब वो कथा कल बताएंगे यो पर संग बढ़ंगा अब महराज इस के बात में फिर ब्रत्ता सुरू के जन्म की कता के बारे मुर्ण किया ब्रत्ता सुरू इंडर का युद्धू होता है पिर दधीच महत्मा की अस्तियों से बज्चर बनाया जाता है ब्रत्ता सुरुका यहां इंद्र के द्वारा वद किया जाता है और मृत्तु के समय ब्रत्ता सुरुका मन जो है भगवान में लग जाता है यहां चार इस लोग बोले हैं जिसे ब्रत्त चतुष्टी कहते हैं मरती समय मन जो है भगवान में लग गया क्यों लग गया बोले है ब्रत्ता सुर्फ पूव जनम में चित्र के तुनाम का राजा था इसके एक हजार रानी थी संतान ने हुई तो नारद अंग्रा रिशी के आशीरवाद के द्वारा बड़ी रानी को पुत्र हो गया था जिसका नाम था कृद्धुती लेकिन 999 रानी को सोत या डाहो गया भूले अब तो राजा बड़ी रानी थी प्यार करेंगे हम ते करेंगे न अब क्या करें सो जहर लिया नाitaire 999 रानी ने सलाह करएं और सोई हुए जो बालक था न उसके मुख में डाले डिया और वो बालक नर गया तो राजा ने को मालूंगा, यह रोनी लगा, बहुत रोया, उसी समय नारजी और अंगराजी आ गई, अरे राजा, क्यों रो रहा है, महराज, मेरा पुत्र मर गया है, बोले पुत्र नहीं मरा है, यह सरीर मरा है, पुत्र नहीं मरा है, सरीर मरा, उपदेश दिया, महराज, ए इसकी बात है पुत्र भीयोंग बहुत रुलाता है चाहे वो यह फिता हो चाहे माहो यह ग्रस्ति रूपई बारत का जो होती है जो जो पुष्प खलते हैं बाई बाट का में से एक भी पुष्प तूट जाता है कि या को कच्छा फल टूटकर गिर जाता है तो मड़ा तुछ होता है अब जिसकी ग्रस्ती रूपी वाटगामे से यदि एक रूप पुत्र रूपी पुष्प सूख गया हो या तूट गया हो तो होगा तो फिर नारजी ने उस आत्मा कावान किया जो शरीर वाम्रत पड़ा था उसमें वात्मा गई और राजा को भी ग्यान हो गया अरे यह तो आत्मा नहीं मरी यह सरीर मरा था मैं तो वैसे ही रोड़ा था बैड़ा के हो गया बड़ी राणी को साथ लिया चले गए बिमान में बैट कर गए और कैलास कि उपर ओकर के जा रहे थे वहां यह गटना गटके को लिक्या बोले बावा है ना यह वहां केलास पर भाई इलका तो घर है और पारवती को गोदे में लेकर के बैठें और चित्र के तुन्हें देखा अरे ओह बड़ी पूजा होती है कि कभी रामिश्वरम में कभी कभी क वहां कहीं कभी नहीं सारे संसार को बदेश देने वालें दर्म के ठेके दा रहें और यहां में प्राव में भिलाचे कि कि अन्य लैं । अब यह अ बात संकर बेदेखते स improvements गहें और पारवती ते इलिए यह तो मात्हों में भीस इसा इस बात होती है हाँ, क्या बात होती है, बोलें, अपना अफमान सेन कर लेंगी, पर पती का अफमान सेन नहीं कर सके, यदे पती का अफमान कोई कर, पीर में भी कोई अफमान कर रहा हूँ ना, पती चाह कैसे भी सही, भाई से लड़ परेंगी, पताई से लड़ परेंगी, भाईया, जो पहलब, पारवती से बहुत प्रेम करती है, अब आ खाहे होंगे, क्यों जी, प्रेम कहाँ वह तो तॉप मने दिया था, थोड़ी दनी पहले कहता है, क्यों पीज थी में दिया था, इसमें कंथा यह अłe है? ना था ना मा था भगवान बोले जिसमें ना रा हो ना मा हो जिसमें रा महीं ना है उसे वह मुझे सुहाता नहीं है सुत्याग दिया पर अगला जनम हुआ पारवती के रूप में अब पारवती के नाम में रा आ गया और उमा के नाम में मा आ गया शुकार कर लिए राम नाम स भगवान भोले नात बड़ा प्रेम करते हैं इसलिए राम कथा भगवान भोले नात को बड़ी प्यारी लगती है अब एक कथा और आती है एक बार की बात कुछ लोग एक किसी की मृत्ति हो गई थी जब मृत्ति हो गई तो उसकी अर्थी बनाई संस्कार करने के लिए जाने लगें आब अर्थी के पीछ पीछे जो जितने लोग थे वह राम नाम का जाकरते हे जारें रहे है राम नाम शत्य है सत्व लो गत्य राम नाम सत्य सत्य बहुत्य बाला doubled नाम के बड़ी प्रेमी है अब बोले बidentsा मिया में मीलें वुटार राम नाम जब करने लगे वहां संसकार हो गया संसकार होने के वाद में करने के वाद में सब जाने लगे भवान बोले नाथ भी जाने लगे जब भवान बोले नाथ जाने लगे तो अब लोड़ते समय कोई राम नाम नहीं जब रहे अर्थी के पीछ पीछ अर्थी को जब ले जूर्य अपुशल रहे थे वाइत को ले थे ये राम नाम भूल रहे थे लेकिन मेहमा कि नहीं महमा तो उसकी आजमल गया था जिसका शरीर वह राम नाम भूबारा था त्सक्लिि है वह हelf स्चिन्हें आशे अर संसकार जा चींहाथ टठो लें लगे अब जो मुर्दा जलाया था उसकी राख को टोला और उसमें राम नाम सब्द रूरे और वहां राम सब्द मिल गया मुर्दा मुर्दे में पहले आ गया मा और राख में आ गया पहला अक्षर राख में आ गया क्या और मुर्दे में आ गया मा और महराज बस राम नाम में तो बाबली होई जाते हैं बस राख उनका उठाई और अपने सरीर पर लगाने लिए उसी दिन से भगवान भूले नाथ मुर्दे की राख यानी समसान की राख लगाते हैं बोलो जैसिक अब इससे आगे समय बहुत कम है कि कथा प्रसंग जादा है फिर पारवती ने उसको दिख है चितरि गेटु नामकी राजा को कहा कि जा तु मेरे पती की निंदो करता यह भगवान से की जो निंदा करने वाला है जाँ ए उसका पतन हो जाता है भगवान कर अई हर हर निंदा सुना ही जुकाना हर हर हाल कि होई बहुआन नारेन बहुआन बोलिनात और गुरु एंगे निंदानी सुननी चाहिए अब उसी स्राव के कारण यहां पतन हो गया और फिर महराज वही प्रत्तासुल के रूप में आकर के जन्मिलिया राक्ष स्कुल में जन्मा है और इस आगे 49 पर मर्द गणों की कथा को सुना एंसराजा इसे सात में इस में पंडराध्य पहले पांच अध्या में हिणकैश की राचष कि तक्त जो है न उसका अव्रणन किया है इसे ही चैन्यका स्थन पर माजी की आराधना की अ ब्रह्माजी से एंग्रिमेंट ले लिया नदेन में आर। में मरू ना उपर मरू ना नीची मरू लाए मरू ना स्सती से अमरू बार ए महनों मैंberry नमिट है और महराए और अभूना आ गया से हिखन कशव के पाहाँ हा चार पुत्रे ऑनुलाद शलाद प्रहिलाद सबसे छोटे लेकिन सबसे गुड़वान आइँ फो प्रहिलाद चारों पुत्रों की पढ़ाई की विवस्ता नगर की पास में करा दी मैं देट गुरुस शुक्राचाज़ी कि पुत्र हो घरुआ REALLY मेरे मन में एक बात है वो लिक्या वनम गतु यद्वर मास्त इत इस अंधेरे कुवा संसार अंधेरा कुवा है इसमें से निकलो भगवान की सरण लेलू तत साथ मन्ने शुवर्य देहिनां बस जब भगवान की बात आई हिंक शब्क रोद में आ गया प्रहलाद को नीचे कि अब बेतन मेरे नते हो शुल को मेरे यहां से लेते हो दिश्य था तवमने विश्णु से लेरकियां यह श्बागे नाम का पात करता है ब्लामाल को अगे महराचざ westerns ना पर प्रणीतम सुतो वदाती सताव इंद्र सत्रों ने सरगकी अम्मतर सराजन नियुक्ष मन्यू कदा इस ममाना तुम्हारे वीटा को न में ने पढ़ाया ना किसी अने ने पढ़ाया यह तुम्हारा वीटा तो जन्म से ही पढ़ा हुआ अब अब की बार छोड़ दू ग और पढ़ाना चाहा प्रहलाद का मन नहीं लगता है एक दन गूर्व जी कहीं बाहर चले गए जोटे छोटी बालक आई अरे प्रहलाद कोलिया तेरे पिताजी तुसे नाराजने बोले हाँ ले क्यों बोले में ब़जन करना चाहता है उंको कर ने नी देते हैं खुए एक ग अभ PT लूमम इस तॉरम साहरे सौनलेंगे से करें जब करेंगे जब भुट आपह पहस में बैठ लोगे बुड़ापह अन में ट्रेन की आब सुन ले हो अर अब ऑस्था कथा सुनों तो आध़ में आंगा ओस्ताबव शुनले अब बुड़ाबय में रखरता not आग में पड़ेगा जाला और नाक से बहेगा नाला और लाटी से पड़ेगा पाला जरा जिन्दगानी में खड़े खड़े वस्त्र में करोगी मल मूत्याग पड़े थूगती रहोगी पीगदानी में भक्ती क्या करोगी जब सकती न रहेगी तन में और नाम ना भुलेगा तुम्हारी मंदवानी में और इश्वर से योग करो और भोगू से भी योग करो और भजन खूब कीजिए भगवान का जवानी में भगवान का भजन तो जवानी में हो सकता साथ बुड़ापे मनी होगा अच्छा देखो बुड़ापे में यह दिकता मन इस्थल में आयो गए जहाज में बैठ गी फिर तो चियर ढूड़ोगे और चियर तो पीछे पड़ी ने और आखों की आइसाइड भी कह जाए फिर भ्यास जीव नहीं दीखनें और कानों में बढ़ाबे में आवाज भी चुबती है के नाच वह इसलिए भगवान का भजन तो जवानी में करो लिखा भाग वजी में हो मार आचत प्रांग्यों धरमान भाग वतानी दुलवमानुसम जनमा तद्यंदर्व आर्थदम कोमार आच्रित प्लाक क्यों को मज़ताशी भगवान तबंबज हमीं वह हम बतजन कर सुपwał Oh прим राम को नाम पड़ोरे मेरे बंदे इस माथ हुआ कि डॉडब कर दिफ़ाइ उलेने, इसके लागो। कर दो तरे प्ल relational कि कैना, कि यहीं इता, कि भीकेडे तर्पार्दों कि भीजिती हाघ, जिसले के लिए प्ल Mut इसे , gemeेु कि धू इसले कम दो फिर लिएह. करें किता मैं पृट बिस घर कोका ज़्त ज़िए आज आग है दधान आज में दिश्दा हरेंगे उला आज ने निदो आज में उनदो आज में इन दो आज़ेंगे प्रिष्ट चा सकते हो झेले करिक रम एक री मेंगू झाल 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 प्रहलाद बोली पड़ोरी मेरी वहिया रामको नाम अब प्रहलाद जैसे बोलें वो बिद्यार्टी ऐसे बोलें ने लगी आवाज बढ़ गई हिनकशब को मालम पड़ गया ओ मेरे दुस्मन का नाम आ रहा है पाट साला की तरब से आया हिनकशब देखा साब नत कर रहें और साब ताली बजा बजा करके गिर्टन गा रहें बस जलादों को बोलाया कहा एक ये प्रहलाद ना ये बिगाड देगा पूरी नगरी को पूरे गाम के बाल करने के खराब कर देगा ऐसा करो इस प्रहलाद को मरवा दिया जाए जलादों को अग्या दे दी जलादो लोह के कोड़े बनाव इसे मार दो ये मेरा बेटा नहीं अग्यामिली लोही के कोड़ों से माल लगाई नगन कर दिया प्रहलाद को लेकिन प्रहलाद भिर भी नहीं मरें मदवस्त हाथी के पैरों के नीचे कुछलवाया है दंता गजा नाम लिखा भागवजी में विश्णु पुराण में लिखा हाथी के पैरों से कुछलवाया प्रहलाद को नहीं मरा फिर जलाद उसे पकड़ करके चोटी पर लेगे पहुत उची चोटी पर उपर से नीचे पटग दिया नहीं मरा छिर समद्रम पथर बांद दियोंिए उसके सरीर से ब shred कर सकता है यह प्थर बांद दिये पथर बांद करके जलादों ने उसे तो पीरों को पकड़ते हैं दो हातों को पकड़ते पत्थर बांद दिये ऐसे लाया है और ऐसे हिला कर सोब मिक़्ोर Mend पचाने वाला हूँ उससे कौन मार सकता है नागों से डशवाया था गरम खम से चपगा दिया अगनी जला दे मरज गरम खम से चपगाया और उसके वाद में खुलती हो तेल में राले दिया प्रहलाद को नहीं मरा फिर दूद में जहर में ला दिया कयादू से कहा जहरा इसे इसमें प्रहलाद को पिला दे कयादू बोली महराच मैं ऐसा नहीं करूँ अरे तुम मेरी पत्नियों मेरे नाम की बिंदी लगा रखी है मेरे नाम की चूडिया पहन रखी है हाँ ठीक है महराच आप को मैं तुम्हारे नाम की जो बिंदी लगा रख कि ये बिंदी को छुडा दूं तुम को मैं अपने हाथों की चूडिया निकाल करके रखतूं आप गहो मैं अपने पैरों के भिछवा निकाल करके रखतूं लेकिन में बेटा को जयर नी पिला हुए जो पिलाना होगा आगया करके तुष्ट रिणकर शब चला गया उसके बा दो बस बेटा तुझे मैं कैसे पिला दू नहीं पिलाओंगी ना प्रहला दोले मा तेरा आशिरवाद मेरे साथ है ना कुछ नहीं होगा मेरे एक बात बताएं मा का आशिरवाद एक बेटा को बहुत फलता है मा यदि सरीर से ना हो ना तो कोई बात ना है पर सुक्षम सरीर से मा ता पिता आशिरवाद देते हैं मैं यह पक्की बात है पित्र नाम की योनी होती है कैलिपोर्निया नाम की यूनिवेस्टी में यह सिद्ध हो चुका है कि पित्र नाम की योनी होती है तो जप्टा लगा और जहर को पी गए मा तो पच्छाड खा करके गिर गई ऐसा लगा प्रहलाद को के गले में आकर के भगवान बोले ना था करके बैठ गए हो प्रहलाद को कुछ नहीं हुआ आवाज लगाई मा मा की मूरचा दुरमी मा ने सोचा मेरा बेटा जहर से कैसे बचेगा लेकिन सामने देखा बेटा आरा है मा-मा कहता कहता आरा है इदर से माँ आई बेटा को कौली पे बढ़ लिया बेटा हमा कुछ वहा दो नहीं तो ना वेटा मा मैं सुरक्शत अब गल्यों को ऐसे सहल आ रही है ऐसे देख रही है बेटा गावत रहे क्योंने तरी खुले को बीटा तेरी गले में दर्द तो नहीं हो दा जहर पीनिक बाद में दर्द होता नाम है तेरह आशिरवाद मेरे साथ है तो फिर क्या होगा दर्द कैसे होगा बस फिर शूचना मिलगे इनकर शबको अरे वह तो जहर से भी वच गया अब आया इसकी एक बेहन थी खास बेहन नह तक नाम तो कुछ और था उसी का नाम मुझे इसमराण Millya रा आगे चल और कि उसी का नाम फोलका हो गया है तो उसके पास में शीतलची था अब यह कता बांधिमे नहीं है और जो बांधिमे नहीं तो सुनाया नजय तो कि बात नहीं है प्र चल civil प्रहलाद को गोदे में ले लिया, उपर से लकडियां डाली गई, और फिर आग डाल दी है, जलने लगी वह आग, ददगने लगी ज्वाला की तर है, भगवान नारण की लिला देखो, उननचास प्रकार के जो पवनें उनको आदेश दे दिया, जाओ बहो, सक्ट बहुत ती प्रहलाद की रक्षा होगी, बहुत प्रहलाद की जाए, अब हिंड के सब को पता लगा, कि वह तो आग में भी नहीं जला, बढ़ो गड़वड़़ए, तो अब मर जागो, तो मर जागो, फिर साल दो साल हो है ना फिनना हमरे लुश ये तो बहुत सताब, फिर प्रहला, हि मैं तुझे मरवा दूगा बिल्कुल, अब मरवावे में कमी का छोड़िये बले आदमी, अब प्रहलाद भोले पिता जी, देखो, अब ज्यादा अनिती मत करें, और देखो, अब रह जाती है बात, भगवाल के नाम को छोड़ने की, तो भगवाल के नाम को नहीं छोड़ स मुझे आम नाम प्यारो, किता जी मुझे बते मारो, अब मत मारो, मत मारो, मुझे मत मारो मुझे बते मारो करना है कर दो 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 झाल रख दो झाल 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 तुम बताओ कहानी रहता है बोले बताओं बोले हां बोले इस खमा में भी है बोले हां पिताओं तुझ में मुझे में खड़क खमा में समय हुआ है राम हां फिर्डकेशब बोला क्वासो यदी सरवत्र इस्तम्मे नद्रश्चते तीरा परमादमा समी जग है इस्तम्मे नद्रश्चते तो इस खमा में मुझे नहीं दीख रहा रहाद बोले पिताजी तुम्हें नहीं दीखेको ठागूजी बोले तोले तुम्हारी आइसाइड भी कह गई है जो फिर फिर चस्मा चड़ वाले बोले ना या तसमा थे ठागुर जी नहीं थी कर नहीं थी को बोले और बोले एक भागवत नाम की कंपनी है ठागुर जी को देखना हो ना तुमें तो या तिर्ट कता मंदल ते जोड़ जाई हू भागवत नाम की कंपनी का भैम हो और भागवत में लिखा ग्यान ग्यान नाम की कंपनी का गलास लगा हुआ तू पर तेड़ी टांगवाला नजर आ जाएगा नहीं तो तेड़ी टांगवाली तुमें जानों जाकि चाल टेड़ी जाकि चटक देड़ी जाकि मटक टेड़ जाकि लीला टेड़ी जाकि बंसी टेड़ी जाको मुकुट टेड़ो आरे साथ तू टेड़ो तेरी टेड़ी रे नजिया बाबा तेरी टेड़ी मैया तेरी टेड़ी टेड़ी रे तेरी जसुदादु करिया अब जो इतनी जगहते टेड़ो हुए वागी कथा कितनी टेड़ होगी जाले यां तिर्ट के था मंडल से जोड़ जाओ बोलो जैस्री कृष्णा अब हो तेनकशब बोला तेरा राम इसका मामें बोले हां बोले अवे मारूं भूसा बनाया खम में मारा खम फट्रिया कि नर्शंग भगवान युद्ध करनी लगे हैं नकशब से ब्रह्मा जी के मांगे हुए जो बर्दान थे जो एग्रिमेंट करा रखाता ब्रह्मा जी से पहले वो फटवाया वो खर कटवाया क्यों अवा मेले खावाता ना दिन हो ना दिन में मरू ना रात गवरू अवो जागा समयत ना ऊपर मरू ना नहीं चेंवरू तो फुटनों के उपड़ डाल रखाता वोले ना अंदर मरून या बाहर मरू आई तर्ध देहली पेड़ी और उसमें लिखा हूआ जिए और वहार महिनों में किसी महिने में न मशिए न महिना की महिनू आगी नहीं अ अब महाराज हत्यार भी नहीं था है वोई ओजा रहे नाकुन और महाराज उनी को नाकुन बनाया बिना ओटी में जाए बाइपास सल्जिरी करनी लगे बोलो जैसी कृश्ट आंतों को निकाला गले में डाले लिया भगवान का नाम था आंत्रमाली भगवान का नाम था बनव ने खळाता कम आया नाम थे इसके वाद में वहान Qo call don i71 ना भगवान को प्रआथ यहाथा नहीं आगे सुनें के स्वननेकर संगें और ढभवान के बदका प्रण गड़ेता ना पर वहान। चमा और प्रहलाद तो में भह updates dei luamoga बदाओन ने शिदों ने चारणों ने वा लेकिन लक्षमी जी ने देखा भगवान का क्रोध वही सांथ नहीं तो भाई पत्ली के सामने तो अच्छे अच्छे करोध हो जाता है चाह कोई हमें पबंजी हो चैनल जितने जी हो ना पर लक्षमी जी बड़े अभमाने माई और भगवान का सुरूब देखा क्रोध में और बापिस हो गई साच्छात लक्षमी प्रिशता दीवदेश्टवात अनमद अधवतम अध्रश्टा सुर्टपुवत्वात सानोपे आई संकिता बापिस हो गई है फिर प्रहलाद आए चरणों में प्रणाम किया है ब्रह्मा द जब अज़ गयाते हैं प्रवह को आप प्रशन करना नहीं अं जैनता और आपको मैं यह कैसे प्रशन करिया कि पर दोग्ए करन बहुँर्द को इसे खाहरा अपने स्री अंग से लगा लिल्या प्रहलाद बालक तो ही बालक के अंग बड़े कोमल होते हैं और भगवान का श्री विक्रे भी बड़ा कोमल है भगवान नारैन का श्री अंग बड़ा कोमल है और प्रहलाद के भी अंग बड़े कोमल हैं लेकिन आज भगवान के कोमल अंगों से कोमल अंग लगे तो भगवान को यह पता लगा है कि भाई इसके अंग तो बड़े कोमल है और इन कोमा लंगों के उपर जब लोहे के कोड़ों से मार लगाए गई होगी तो कितना कश्टुआ होगा भगवान अन्रस्मिया बहुत रुए है बहुत रुए प्रेडाज गुभोदी में ले रखाए और रूरें एक संत ने लिखा बोली प्रभु प्यारे और कोमलत्य हारे यंग असुरने सतायो नाम मेक मेरी गाने में गिरते गिरायो और जल में डुबायो अगनी में जलायो कमी राखिना सताने में उडले लगाए लिपटावत बार बार करोणा रूप बने प्रभु करोणा दिखाने में बहुत रोई और रोते रोते बोले प्रहलाद कुछ माँड़ो प्रहलाद बोले प्रभू मेरे अंदर मांगने की सकती न जागे कि और प्रभू देना है तो पहले एगरिमेंट करदो तुब बोले क्या बोले मेरे पिता जी को नरक मत देगा हूँ भगवान बोले चिंता मत करें ती शबतभी पिता पूताय है पित्र भी सहते ही नहां जिसको लुए तेरे जैसे बद्टों का जन्व होगा अरे तेरा नामे कुल पावन तु पूरे को पवित्र कर देगां में यह मंडल है यह जो मंडल ग्र की सजनों यह आप पवित्र यह लेकिन इनकी 21 पिरिया पवित्र हो रही है साथ पीड़ी अभनी साथ पीड़ी नन्या लगी और साथ पीड़ी ससुड़ा लगी इस अधर्वात ना है नहीं तो दो दिन के लिए घर नहीं छोड़ा जाता है और यहाँ एक महीने पहले से बश्तिता हो जाती है पबन जी का मेरे पास पोन आता है महराजी आप ठीक हो मैंने हाँ तुम बता हो आप ठीक है महराज बस ठीक है गुरू जी बढ़िया ब्यवस्ता में लगे हुए ब्यवस्ता में और महराज ऐसा आशिरवा दे दिया फिर इसके वाद में आचार शुक्देव कहते ही राजन ऐसे भगवान नारायन अवतार धार रामकृष्ण की मालम होगी तो कुष्ण नमस्क्रम नमी अब मोग मालों में लिगन बता हुआ नहीं बोलो जैसे कृष्ण आप समय नहीं बाई अब जब आदेश हो गया अप अब मोज दक्षणा थोड़ी कम करानी अब नहीं है जाह कथा कम कहें दूंपर दक्षणा बढ बढ़ दो चाहक पंजाब कि मिम्तान था मुल्तान सेहर नहीं है ता में पहले अब तो पाकिस्तान में है और पंजाब में था उप पंजाब के लोग आज हम सिंग लगाते हैं को सिंग कर सिंग कुसरा हुआ है आप देखों पंझाब में जाकर कि नाम देंग न ही वह हुัआ को यह कि बुद्धिंग सिंग भाने सिंग थे भ़ाने सिंग sirinna इन तुपर अब इसके बाद में ढर cooking इतीश कि लक्षेलों का पार्णन किया फिर चारों वड़ों की वड़म रिवस्ता के वारे में वरणन करती हुई और नारी धर्म का वरणन किया सन्यासियों के धर्म बताती हुई ब्रह्मचारियों के धर्म बताती हुई धर्म कर्म का वरणन करती हुई और यही साथ में इसकंद को बिराम दे दिया है बोलो जैसे कृष्णा आठ में इश्कन्द में वासना को दूर करने के लिए साधन बताए है जिसमें पहली कथा सुना दी सता तहरिश्मरन कथा सुना दी गज और ग्रहा की गज और ग्रहा की जो कथा ये आज भी चल रही है गज है गजिन रहे सरोवर में जाकर के वहे इश्नान कर रहा है जल पी रहा है एक दिन की बात गज राज को प्यास लगेवन में जवनीर सरोवर पीवन आयों गज राज ने पाम दियो जल में तव ग्रहन आकर पाम दवायों गज राज ने जोर अटूट कियों तव क्राके जोर को पार न पायों लड़त लड़त गज हार गए तव प्रभून आकर फंद छुड़ाए और तेरी बन जाएगी राम गोण गाये तेरी बन जाएगी गोविंद गोण गाये से सो पाल गोण गाये से तेरी बन जाएगी तेरी बन जाएगी राम गोण गाये तेरी बन जाएगी प्रभून जाएगी प्रभून जाएगी झाल गोण जाएगी जाएगी कर दो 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 जोड़की बने गए जोगे बटकी बने गए कहा की टूंहान भी हमोगाई को थीडिया करी प्रिष अधाय के वा हनु जाद हाय रिए थो कह ज़ाय कि आनि तो जाह फानु अग्रच ए उप्राद मृ जाद शाट कि आने करी तेमा रिए हम जानु Kन्ण जादake वेजह को जो कि रहता बहुता है जब गोविन्द के नाम गाय थे गज की बन गई गीद की बन गई तो का हमारी ना बनेगी? जरूर बनेगी बस मन इधर लियाओ तो थोड़ा सा मन लगा तो तन तो तुमारा आई गया यहां तन के साथ थोड़ा मन को और जुखा दून फिर जिंजन की बन गई न ऐसे तुमारी ऊओन जाएगी और तुम्हाइं संग में मेरी हूँ जाएगी अब माहिदी इसके बात में फिर ज़या के पूरो वजनम को सुनाया है अब ये कथा तो आप जान दी ये सरोवर क्या है बोले ये सरोवर ही संसारी सरोवर है ये गजंद्र को ने बोले ये जीव ही जीवात्मा ही गजंद्र है और ये जो ग्रहा करके पहर पकड़ता है बोले क्या है बोली यही तो वो काल है यही तो कोड़ोना है भाई जाहिए यह कोड़ है जो गिराए गिरामाने काल जब काल आकर के पकड़ लेता है कोई भी नहीं चुड़ाओ कोई नहीं नहीं तो आपने देखा ना कोविट जब आया पती को ओगया कोरोना पहले कहती तुम मेरे प्राणों के आधार हो अब तो कमरा में डाल दिया डोगी को जैसे रोटी देती न ऐसे थी ती किवाड लगा लो उसने किवाड लगा ली एक परतन में पुरोटी लग दी जब में चली जाओ ना जब किवाड खोली है है हो ना फजी तो अब महारा यही तो ग्रहा है अब बस इस जब ऐसा संगट आए ना प्रभू का नाम इसमरण कर लिए आपने देखा ना गर-गर में गर-गर में रामाड का पाठ वरा था गर-गर में भागवची लगा लिए शिप्रान लगा क्योंकि ऐसे संगटे में तो भगवान ही पिरन के पूरुवजन्म के बारे में ब्रणन किया गजरु ग्रहा जो पूरुवजम नाम नाम का महराच कहते हैं यह पांड बंस में जन गंद्रव था कहते हैं देवल नाम के रिशी थे हमारे जटारी के पास में जीवर कस्वा है वहाँ एक इन महत्मा का आस्रम है और उनके श्राव के कारण पर इनको कहते हैं हो नाम का जो गंद्रव था इसको ग्रह बनने का इसराव दे दिया गता है फिर इसके बाद में लक्षमी का सभी पर संभावे एक कथा सुनाई है जिसे कहते हैं समद्र मंतन की यहां बहुआ नारान का कच्छप रूप में अवतार हुआ है बोली कच्छप बहुआ जाने की यह संसार ही समद्र है और कहते हैं महराज शमद्र मंतन हुआ वा सभी मंद्रा चल नाम का परवत था उससे ले आई थे और यह मंद्रा शर्परवत क्या आये बोले हमारा मन już मंद्रा चल है और मथानी होगी मंद्राचल परवत की मथानी वना ली और वास की नाग राग जुको नेती वना ली रसी चाहिए न अब देवताओं ने क्या किया पूछ तो पकड़ा दी देत्यों को और मुख पकड़ लिया आपने देतों बोले तुम बड़े चतरों पूछ असुदंगे हमें पकड़ा दिया और मुख पवित्रंगे वो आपने पकड़ लिया बोले हम तो मुख पकड़ेंगे देवता बोले तुम मुख पकड़ लियो हम पूछ पकड़ लिया अब मन्धन होने लगा है लेकिन मंद्रा चल परवत बड़ा भारी था वह दूब नहीं लगा बहुआ नाराण ने अवतार लिया कच्छब रूप में बोली कच्छब बहुआने की फिर इसके बाद में मन्धन होने लगा अब मुख पकड़ रखा है राक्षसों देतियों ने सो ऐसे पूछ पकड़िये की देवताओं ने ऐसे जब मंतन होने लगा वास्की नागरा को आया करुद सो जहरोगल ने लगा फुसकार मारने लगा और जितने देट थे थे ना सब के सब काली हो गए सब काली हो फिर महराज इसके बात में चोधा रत्न निकले हैं पहले विश निकला है बहवान भूली नात उसका पान कर गए हैं लक्षिमी कोस्तव पारे जातु कस्रा धन वंतर इश्य चंद्रमा दीनू काम दुदा सुरे सुरग जो रंभात दीवांगना आश्वाइश निकले हैं पहला रत्न भिश्का है बहवान बोले नात उसका पी गएं और कहां रख लिया वो जहर मालो में कंट में? कंट कैसा हो गया? नीला नाम हो गया नील कंट बहवान के ऐसा बता दें बहवान बोले नात के पास में एक डिबी ही उस डिबिया में उसको बंद कर दिया था जहर को अब वो डिबी कौन सी थी बता हो? बहवान बोले नात के पास में डिबी थी जिसमें जहर बंद कर दिया था कौन सी डिबी? ना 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 देख रहा है? कम है यह? अवना लिपाप निज़ निधाने वाला तो राम नाम की टबीदी रा मोरा कैदे मु खुल जाता है और मा कहते हैं तुम खुबन दो तुल्शी बाबा ने लिखा तुल्शी रा के कहती ही और निकसत पाप पहार पन्यावन पावे नहींती तुमकारिक गिवार फिर इसके वाद में अम्रत प्राप्त हुआ है धनवंतरी भगवार अम्रत का कलस लेकर के प्रगट हुए और रतनु को आप सब को जानते ही हो एक इश्लोक के माध्यम से बता दिया आमने स्रीमानी रम्मा वारुणी अमी संग गज्राज कलपत रम्दस सस दहनो धनवंतर वि हुए देट को अम्रत निमिलत अम्रत तो बहुआन के प्रेमियों को मिलता है यह आमरत के प्रेमिय नियुक और उनको यह कथा रूप्य अम्रत पर घघवान के। लुप में आते हैं। मथनमें आकर कि भहुआनि भाहून नारायन मोहनी रूप में आकर कि प्रकट हो जाते हैं। मोहनि भगवान के लयote द्युआ गवान के रूप को देखते हैं। और फिस जाते हैं। या वल साली माया से प्रभूई बजाते हैं। भयवान की माया बाढ़ी बल साली है। कहते हैं देत भखवान की सुम्धरतामें फस गई। सारा अमर्द भहवाने ने देवतां को तुलादिया है। दैत्य देखते के देखते ही रह गए एक बड़ी सुंदर रचना है आप हमारे गुरुजी की रचना थोड़ा सुनागे याबल साली माया से इस्वर ही बचाते हैं याबल साली माया से इस्वर ही बचाते हैं याबल साली माया से इस्वर ही बचाते हैं माया रूप लखे चले संकर जी अरे माया उभल की चले संकर जी माया रूप लखे चले संकर जी अरे माया की चाया से इस्वर ही बचाते हैं याबल साली माया से इस्वर ही बचाते हैं माया ने मन कर लिया नारत का माया ने मन कर लिया नारत का जग मोहिन संदरता से इस्वर ही बचाते हैं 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 या एहंकार छाया से ईश्वर ही बचाते है या एहंकार छाया से ईश्वर ही अज़ा में ज्यादा एहंकार हुए ना एहंकार की बें तो जीवर नहीं चलेगा मन पुति चतर हैं पर जाँ ज़्यादा एहंकार आ जाना पिर समझे लो भाई वह तो अब भगवानी बचाते इस एहंकार चाया से ईश्वरी बचाते हैं अब दैत्यों में तो बड़ा एंकार है बड़े अभमानी है भगवान के मोहनी रूप में फस गए देख तेरे बोले भाईया सुंदर बहुत है कि तो यही तो अच्छा दैत्यों ने जो दूसरे की इस्त्रीक कोई सुंदरता की त संतुष्ट है कारी मिल गई गोरी मिल गई अब तू दूसरे की नारिया देखें वाइशंदरता में तू आकर से तो रहा है तो इसका मतलब है दूसरे की बहन वेटी पतनी की संदरता को देख कर के जो संतुष्ट माराच वही वास्तम में देत्य है राक्ष से देत्य बहवान की मोहिनी की संदरता में ऐसे फस गई देखते के देखते रह गई पलकुन है मारे आहा कितनी एक्स्टा ओर्डिनरी साला अम्रत देवतां को पिला दिया देवासुर संग्राम हुआ फिर इंद्र ने बजर का प्राहर किया बली की उपर बली की म्रत्य हो गई और फिर इंद्र राजा बन गए फिर आजा प्रिक्षित इसके बाद में अब बली के गुरुजी सुक्राचारी उनको पता लगा वह एक विद्या जानते हैं को सी हां मुरत संजी वनी विद्या जानते जो मर जाता उसे जिन्दा कर देते हैं और ये जिया ना आए ये पहले से चलिया रही और अब तो वह भी नहीं अब तो लिखवा लेटे हैं बोलिए मर्गों तेरो आदमी ओटी में तो हमाही कोई जि जंदा कर देते थे सुपराचाल जी ने उसमें त्याका प्रियों किया बली जंदा हो गया और फिर बली ने आप निवेदन किया फिर एक कराया और यकी से विश्जीट नाम गरत्रगत हो गया उसमें बैठकर कि इंद्रपुरी के ऊपर गया इंद्र का बड़ा गया डर के कार कि अपनेक पति का सिर्ट नहीं ने भाबन कि को उनुक बहनों को या प्रत करना चाहिए । जिनकी प्त्र कामना अप्र ताय nuh अब माता अधिदी निवे प्रत दारण किया और उसी ब्रत के प्रभाब गी दहारा बारे afford अगराज आगे उसी ब्रत का अईसा प्रण्यात्व प्रभाप्ता भादों के मेहिने में सुकल प्रक्षमें और द्वाद सी तितिती में बहुआन नारयन उनके अपुत्र बनकर की आगे बामन रूप बनाकर की आए उलिवामन अभणाण संंस्टार बनके तो अगे याकेशिएशक्या पुरशाच्क्याच्वत तेलत पाद्व स्रवेश्रमाम अमद्यापन रूप जोहता सब्सक्राइब गुरुज निया क्यों पवित्संस का राधीकर आया कमंड़ देदिया चादा देदिया आगर के कुई न कुई पार दिया और महाराच कमंड़ देदिया भगवान चलनी लगी तेदियो कमंडल हाद आरे हाद छोटो सो बनाएगू सिन्धा संजेदिया रभगवान चलनी लगी अरोकली जंगली जहीं है, तुझ के लोगा है। तो करदे लोगा है, तुझ के लोगा है, वोगा है। भाजो वे भाजे लोग साथ के लोगा है। जटैंकím है। झाल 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 झाल, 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 झाल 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 तो झाल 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 तो झाल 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 झाल